हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. हमारी हर रोज़ मंडे टू सैटरडे 12 बजे Revision Series चल रही है। यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको क्विकली रिवाइज करवाने की कोशिश कर रहे हैं, some quick pointers for your prelims, so that आपको लास्ट मिनट रिवीजन में कोई भी दिक्कत ना आए। I hope आपको हमारे स्केड्यूल के बारे में पूरा अंदाज़ा है। यदि नहीं है कोई दिक्कत की बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का पीडीएफ भी है, प्लस वहाँ पे स्केड्यूल भी लगा हुआ है, आप उनको रेफर कर सकते हैं। तो आज जो है हमारी ज्योग्राफी की सेकंड क्लास है। ऑलरेडी हम एक क्लास जो है आपसे शेयर कर चुके हैं, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है so you still have time. Last minute revisions बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके लिए। These last minute revisions are full of content, तो कोशिश यही रहती है कि रैपिड रिविजन कराया जाए फॉर योर एग्जाम। तो अपनी लेक्चर के साथ शुरुआत करते हुए सबसे पहला टॉपिक है आपका ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स। ना बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहा है कि ऑस्ट्रेलिया में कॉन्स्टेंटली जो है बुश फायर्स देखी गई हैं। अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो डिफरेंट रीजन्स में कुछ ये रीजन्स भी हैं जहां जो रेड मार्क्ड हैं जहां पे बुश फायर्स देखी गई हैं। लेकिन क्या ये एक नई चीज़ है जो कि सामने आई है? अब यहाँ पे ध्यान देना, अगर आप इस ग्राफ को देखो तो पहले भी बुश फायर्स देखी गई हैं, लेकिन इस बार जो बुश फायर्स का जो एक्सटेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अब देखते हैं कि इसके रीजंस क्या हैं, ठीक है। सबसे पहला रीजन जो ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स का है, जो एक जेनेरिक रीजन है, it has nothing to do with this year's content या जो भी आपकी रिसेंटली बुश फायर्स नहीं है, दैट इज ऑस्ट्रेलिया का जो लोकेशन है। अगर आप ध्यान दो, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है ऑस्ट्रेलिया से पास कर रहा है, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री के आसपास कोई रीजन होना चाहिए। अब one very important thing, right, let's say कि ऑस्ट्रेलिया कहीं यहां पे लाई कर रहा है, लेट्स अज्यूम, राइट। तो यहां पे ध्यान देना, जब आप साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स की बात करते हो तो अगर आप देखो उनकी डायरेक्शन कुछ ऐसी है। जब आप प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज की बात करते हो आप देखोगे इनकी डायरेक्शन कुछ इस तरह की है, राइट। अब आप अगर आप ध्यान दो, ये दोनों हवाएं एक दूसरे से अलग डायरेक्शन में जा रही हैं, इसको बोलते हैं डाइवर्जिंग विंड सिस्टम्स, ठीक है। सिमिलरली अगर आप कुछ इस तरह से देखो, पोलर ईस्टर्लीज अगर हम देखें कुछ इस तरफ आ रही हैं, राइट, एंड अगेन अगर हम प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज देखें तो कुछ इस तरफ आ रही हैं। तो ये दोनों हवाएं एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, तो इनको बोलते हैं कन्वर्जिंग विंड सिस्टम्स, ठीक है। जब भी हवाएं एक साथ आएंगी, कन्वर्जिंग विंड सिस्टम्स होंगे, आपने याद रखना है उन रीजन्स में बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है।
और जब भी डाइवर्जिंग विंड सिस्टम्स की बात होंगे, ये रीजन्स में बहुत ज्यादा डेजर्ट्स पाए जाते हैं, राइट। सो बेसिकली ऑस्ट्रेलिया जो है एरिड या सेमी एरिड रीजन कहला रहा है बिकॉज यहाँ पे बहुत ज्यादा डेजर्ट्स हैं। उसका रीजन क्या है? बिकॉज ये उस रीजन में लाई कर रहा है जहां पर डाइवर्जिंग विंड सिस्टम्स हैं, और जहां भी डाइवर्जिंग विंड सिस्टम्स होंगे वहां पे क्या होते हैं, आपके डेजर्ट्स पाए जाते हैं। इसीलिए आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया का बहुत ज्यादा हिस्सा जो है डेजर्ट्स की फॉर्म में पाया जाता है, और इसीलिए ऑस्ट्रेलिया को one of the driest continents भी कहा जाता है, राइट। तो one of the driest continents. जब आपने ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट की बात कर दी तो वहां के जो फल फूल होंगे या लेट्स से जो वेजिटेशन uh, होगी वो भी ड्राई होगी। So it will be very easy for them to catch fire. तो आपको पता लग रहा है कि because it's one of the driest continents, one of the like let's say arid या semi arid continents, because it is associated with diverging wind systems, वहां की वेजिटेशन जो है बहुत ज्यादा ड्राई होती है, जो कि बहुत प्रोन है फायर्स को कैच करने के लिए, राइट। एंड बिकॉज ये ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट है, इस बार देखा गया है कि वहां पे जो है ड्रॉट भी बहुत ज्यादा प्रोलॉन्ग हुआ है, राइट। जो वहां सूखे की कंडीशंस हैं, जो वो ड्राई कंडीशंस हैं, वो भी बहुत ज्यादा प्रोलॉन्ग हुई है, राइट। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है कि ऑस्ट्रेलिया में बुश फायर्स बहुत ज्यादा है। ऑल्सो बिकॉज ये ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट है, right, because of the diverging wind systems, because यहाँ डेजर्ट प्रोन कंडीशंस हैं, यहाँ पे फॉरेस्ट कवर भी कंपैरेटिवली लो है उन रीजन्स में जहां पर ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स देखी गई हैं, राइट। एंड ऑल्सो जैसा कि मैंने बताया, प्रोलॉन्ग ड्रॉट कंडीशंस भी बहुत ज्यादा देखी गई हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट, ऑस्ट्रेलिया के बहुत सारे रीजन्स में होती है शिफ्टिंग कल्टिवेशन। तो शिफ्टिंग कल्टिवेशन में आपने क्या पढ़ा है, जो आप नॉर्थ ईस्ट में झूम कल्टिवेशन पढ़ते हो, right, that you as a farmer आप एक particular piece of land use कर लेते हो, जब वो पीस ऑफ लैंड के सारे न्यूट्रिएंट्स आप यूज कर लेते हो, उसके बाद आप जब अगली जगह मूव करने लगते हो, आप उस लैंड पे बेसिकली आग लगा देते हो, सो दैट वहां पे न्यूट्रिएंट्स जो है रिप्लेनिश होने का प्रोसेस शुरू हो जाए। अब आपने शिफ्टिंग कल्टिवेशन में क्या किया ऑस्ट्रेलिया में, आपने उन रीजन्स को बर्न कर दिया, और ऑस्ट्रेलिया है ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट, तो क्या हुआ, उस शिफ्टिंग कल्टिवेशन की वजह से वो रीजन में क्या हुआ, आग शुरू हो गई, एंड ड्राइएस्ट कॉन्टिनेंट होने की वजह से ये आग जो है आगे फैलती गई, जो कि एक और रीजन माना गया है ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स के आग के बढ़ने को, ठीक है जी। ऑल्सो जैसे कि हम बात करें, ऑलरेडी डेजर्ट कंडीशंस है, एरिड सेमी एरिड कंडीशंस है, बहुत ज्यादा स्ट्रेटोस्फेरिक वार्मिंग भी उस रीजन में देखी गई है, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स का। Now another reason being positive IOD, positive Indian Ocean dipole. मैंने आपको बहुत सिंपल शब्दों में समझाती हूँ कि इसमें हो क्या रहा है। So basically Indian Ocean dipole का बहुत सिंपल सा मतलब है कि ईस्टर्न इंडियन ओशन और वेस्टर्न इंडियन ओशन में टेम्परेचर का जी होता है डिफरेंस। किस तरह से होता है मैं वो भी बताती हूँ कि पॉजिटिव कब होता है और नेगेटिव कब होता है। आप देखोगे आपको अगर डायपोल पे भी क्वेश्चन आ जाता है आप इजीली आंसर कर दोगे, ठीक है। अब अगर आपको याद हो जब हमने बात करी थी जेट स्ट्रीम्स की और हमने बात करी थी कनाडा में इतनी ज़्यादा हीट डोम क्यों है, तो मैंने आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई थी। मैंने आपको बताया था कि जब आप पैसिफिक ओशन की बात करते हो, ऐसा देखा गया है कि जो वेस्टर्न पैसिफिक ओशन है वो ज़्यादा वार्म होता है than compare to the eastern Pacific Ocean. W for western, W for warmer. तो होगा क्या, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन से पानी कहां पे आएगा, to the Indian Ocean, right. और अल्टीमेटली क्या होगा, ये जो वार्म वाटर है this will go towards the western Indian Ocean, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, पानी जो है वेस्टर्न रीजन में गया, राइट। यहां पे जो है क्या क्रिएट हो गया, अ वॉइड। अब यहां पे जो हमने लास्ट लेक्चर में ओशन करंट्स का बारे में पढ़ा था, हमने क्या पढ़ा था, अगर यहां वॉइड क्रिएट हुआ तो इस वॉइड को भरने के लिए नीचे से ठंडा पानी आ जाएगा, राइट। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, यहां तो हॉट वाटर था, क्यों? क्योंकि यहां से पैसिफिक हॉट वाटर आ रहा था यहाँ पे, और हमने पढ़ा है कि वेस्टर्न पैसिफिक का तो वाटर हॉट होता ही है, वार्मर होता ही है, लेकिन यहां पे क्या क्रिएट हो गया, वॉइड क्रिएट हो गया। इसका मतलब है इस वॉइड को फिल करने के लिए नीचे से क्या आएगी आपकी, कोल्ड करंट आएगी, कोल्ड वाटर आएगी। हमने लास्ट लेक्चर में काफी डिटेल में इसको डिस्कस किया है। यानी कि यहां पे टेम्परेचर हो गया कोल्ड और यहां हो गया हॉट। तो अल्टीमेटली क्या हो गया, बात तो इंडियन ओशन डाइपोल की क्या थी, टेम्परेचर डिफरेंस की थी। So that is what happened. Pacific Ocean से यहां पर पानी आया, राइट, यहां पे अल्टीमेटली हॉट वाटर हो गया। वाई? बिकॉज वेस्टर्न पैसिफिक जो है हीट करता है ज्यादा। अब यहां पे क्रिएट हो गया वॉइड, राइट, तो इस वॉइड को फिल करने के लिए नीचे से आ गई जी आपकी कोल्ड वाटर, तो यहां पे हो गया जी आपकी कोल्ड कंडीशंस। तो पॉजिटिव इंडियन ओशन डायपोल में जो वेस्टर्न रीजन है इंडियन ओशन का, दैट बिकम्स हॉट, उसके कंपैरिजन में जो ईस्टर्न रीजन है दैट बिकम्स कोल्ड, ठीक है। अब पहला स्टेप आपको समझ में आ गया। स्टेप वन क्या था, एक तरफ हॉट हो गया, एक तरफ कोल्ड हो गया। अब स्टेप टू समझते हैं कि इसका ऑस्ट्रेलिया के बुश फायर्स पे क्या इफेक्ट है। आप अगर रेनफॉल का जो है मैकेनिज्म समझते हो, रेनफॉल कैसे शुरू हो रही है कि पानी है, हीट जो है आपकी सनलाइट पड़ रही है, इवेपोरेशन हो रही है, क्लाउड्स बन रहे हैं और रेनफॉल हो रही है ना। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। पानी था, सन की लाइट पड़ी, राइट, और इवेपोरेट हुआ पानी यहाँ से, इवेंचुअली बादल बने और रेनफॉल हुई। लेकिन इसका मतलब पता है क्या है कि यहाँ पे सन की लाइट पड़नी चाहिए, यहाँ पे हीटिंग होनी चाहिए, राइट। अब इमेजिन करो एक जोन हॉट है, एक जोन कोल्ड है, ज्यादा हीटिंग या ज्यादा क्लाउड फॉर्मेशन कहाँ होगी? हॉट वाले रीजन्स में। और कोल्ड वाले रीजन्स में क्या होगी? इनके कंपैरिजन में कम हीटिंग होगी बिकॉज दे आर कोल्ड। तो जो पूरा ये जो मैकेनिज्म है ऑफ फॉर्मिंग अ क्लाउड, ये थोड़ा सा क्या हो जाएगा? डिले हो जाएगा। Now this is what has happened with Australia. यहाँ पे कोल्ड रीजन हो गया, कोल्ड वाटर हो गया, तो अल्टीमेटली हीटिंग बहुत ज्यादा नहीं हो पाई in comparison to the different regions. जब हीटिंग बहुत ज्यादा नहीं हुई पानी की, वाटर वेपर बहुत ज्यादा नहीं बना, राइट, रेनफॉल के जो रीजन्स हैं, रेनफॉल की जो कंडीशंस है, क्लाउड फॉर्मेशन ही नहीं हुई, तो यहाँ पे क्या हो गया? लेस रेन हो गई। अब रेन भी लेस है, ड्रॉट भी बहुत ज्यादा है, एरिड सेमी एरिड कंडीशंस है, साथ में शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी चल रही है, बुश फायर्स और बढ़ रही हैं, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, यहाँ पे बुश फायर्स एक्सट्रीमली बहुत ज्यादा बढ़ गई। ठीक है जी, याद रहेगा, सिंपल था। तो पॉजिटिव आईओडी भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट रीजन रहा है इस बार कि ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स जो है बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई। अब आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता है, आप जो है इससे एसोसिएटेड जो भी ऑप्शन एग्जाम में आए उसको जो है आप आंसर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स के साथ एक कॉन्सेप्ट बहुत ज्यादा जो न्यूज में रहा है वो है ज़ॉम्बी फायर्स। ज़ॉम्बी फायर्स बेसिकली क्या होती है, मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाती हूँ। सो लेट्स से कि हमारे आर्कटिक रीजन्स हैं, परमाफ्रॉस्ट की पूरी लेयर है ना, सॉइल भी है और सॉइल के साथ जो है वहां पर आइस की लेयर भी है, राइट। अब वाइल्ड फायर्स आपको पता है फैलती रहती हैं। So once the wild fire को आप पूरा का पूरा एक्सटिंग्विश कर लो, फिर भी जो बिल्कुल नीचे नीचे के रीजन्स हैं, जो कि सी के सॉरी आइस के नीचे या सॉइल के नीचे हैं, वहां पे यदि आपकी वाइल्ड फायर हो तो अल्टीमेटली क्या होता है, वो कभी कभी नहीं बुझती है। कभी कभी ऑल दो इनिशियल आप ऊपर की लेयर्स में वाइल्ड फायर को बुझा देते हैं, लेकिन नीचे की लेयर्स में कभी कभी वो नहीं बुझती। ठीक है, अब ये जो आर्कटिक है, लेट्स से इनके नीचे जो सॉइल है, आइस है, यहाँ पे बहुत ज्यादा पीट कोल पाया जाता है, राइट, और बहुत ज्यादा मीथेन भी पाया जाता है। तो पीट कोल और मीथेन जो है एज सबस्ट्रेट एक्ट करते हैं कि इन आगों को जो है ये बुझने नहीं देते और ज्यादा अंदर बढ़ाते रहते हैं, और एक पॉइंट पे क्या होता है, ये आग जो है वापस जमीन पर आ जाती है, राइट। तो अल्टीमेटली ज़ॉम्बी नाम क्यों दिया गया है कि एक बार तो कम कर देते हैं, लेकिन जस्ट लाइक ज़ॉम्बीज जो है ये फायर जो है वापस आ जाती है। अगर मैं आपको दिखाऊं, कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं कि जमीन के नीचे जो फायर होती है वो एक्चुअली ऊपर आ जाती है। अब अगर मैं आपको बताऊं, so this happens as a result of wild fires. अब ज़ॉम्बी फायर क्यों कह रहे हैं, जो पहले वाइल्ड फायर थी जो कि आपने बुझा दी है, they seem to come back from the dead. Zombie movies देखी होंगी आपने, ज़ॉम्बी मूवीज में यही तो हो रहा है कि first somebody dies and due to some X Y Z things they come back from dead, और फिर आप उन्हें ज़ॉम्बी कहने लगते हो, राइट। अब वाइल्ड फायर जो है has been extinguished on the surface, लेकिन they can still keep on burning in the below ground. और इनको फ्यूल कौन देते हैं? आपका पीट, कोल और मीथेन। और थ्रू आउट विंटर देखा जाता है कि स्नो के नीचे ये बही जा रही है, जो फायर है ये जो है बनी जा रही है। और वंस इट कम्स आउट, बाहर कैसे आएगी? जब स्नो मेल्ट कर गई। अभी तो स्नो के नीचे बर्न हो रहा था थोड़ा थोड़ा, जब गर्मी आई स्नो मेल्ट कर गई तो अल्टीमेटली क्या हुआ, ये फायर बाहर को आ गई और फिर से स्प्रेड हो गई। आप ये भी कहते हो कि एक पूरा फीडबैक लूप बनाती है, पूरा का पूरा लूप बना रही है। पता है क्यों? पहले वाइल्ड फायर आई, फिर क्या हुआ, आपने बुझाई पर जमीन के नीचे लगी रही। अब गर्मियां आ गई, पूरी सर्दियों में जो है नीचे जो है फायर जलती रही। जब गर्मियां आई और आपका सारा का सारा पानी पिघला, सारा का सारा जो आपका बर्फ है वो पिघली, तो वाइल्ड फायर वापस ऊपर की तरफ आ गई, फिर पूरा मैकेनिज्म शुरू हो गया। फिर आप इस फायर को बुझाओगे, फिर नीचे थोड़ी थोड़ी फायर चलती रहेगी, फिर जब गर्मी आएंगी वो बाहर की तरफ आ जाएगी। तो पूरा का पूरा फीडबैक लूप में जो है ये फायर्स चलती रहती हैं। तो इनका बेसिक रीजन क्या है? वाइल्ड फायर। लेकिन बिकॉज जो आपके इंटरनल रीजन्स हैं बिलो द ग्राउंड, वहां पीट और मीथेन रहता है, इन फायर्स को फ्यूल मिलता रहता है और ये बंद नहीं होती। जैसे ही गर्मी आई आपका पूरा अपर लेयर जो है बर्फ का जो है वो पिघलना शुरू हो जाता है, फायर बाहर आती है and the entire process starts again. तो इसमें से किसी भी फॉर्मेट में आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता है, अब आप कोई भी आंसर गलत नहीं कर सकते। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। केल्प्स फॉरेस्ट, ठीक है, तो रिसेंटली बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है कि केल्प्स फॉरेस्ट एक्सटेंड कर रहे हैं, केल्प फॉरेस्ट में बहुत ज्यादा चेंजेस आ रहे हैं। केल्प बेसिकली है क्या? अंडर वाटर फॉरेस्ट है। ये जो आप देख रहे हो ये अंडर वाटर चीजें हैं, राइट। तो केल्प फॉरेस्ट जो है अंडर वाटर फॉरेस्ट है, जिनकी स्पेशलिटी क्या है, देखा गया है कि ये कोल्ड वाटर में पाए जाते हैं। और कोल्ड वाटर में आप देख रहे हो न्यूट्रिएंट रिच वाटर्स भी लिखा है। क्यों लिखा है जी न्यूट्रिएंट रिच वाटर्स? हमने पढ़ा है ओशन करंट्स में कि जब कोल्ड वाटर ऊपर आता है, जब अपवेलिंग ऑफ कोल्ड वाटर होता है तो उसके साथ क्या आता है? न्यूट्रिएंट्स भी आते हैं। मैंने काफी डिटेल में आपको लास्ट क्लास में पूरा सर्कल बना के बताया है ओशन करंट का, you can refer to that particular class as well. ठीक है, सो बेसिकली केल्प ऐसे फॉरेस्ट हैं जो कि कोल्ड वाटर्स में पाए जाते हैं। अब केल्प फॉरेस्ट बेसिकली है क्या? ये बेसिकली आपकी ब्राउन एल्गी सीवीड्स है, राइट। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि केल्प फॉरेस्ट बेसिकली है क्या, किस तरह के फॉरेस्ट है ये, ये बेसिकली ब्राउन एल्गी सीवीड्स है।
अब अगर मैं आपको बताऊं, मैंने आपको बोला कोल्ड वाटर में पाए जाते हैं, तो आप देखोगे बहुत ज़्यादा जो ट्रॉपिक्स वाले रीजन है वहां पर नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, कोल्ड वाटर्स में पाए जाते हैं। लेकिन देखा गया है कि इनकी कुछ स्पीशीज जो है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में भी अब पाई जाने लगी है, राइट। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब किस तरह से UPSC में क्वेश्चन आएगा वो तो UPSC ही जानती है, लेकिन आप पॉइंट याद रखेंगे, usually they strive in cold waters, लेकिन कुछ कुछ ऐसी केल्प फॉरेस्ट भी हैं जो ट्रॉपिकल रीजन्स में भी पाए गए हैं। ट्रॉपिक्स में आपको पता है कि in comparison to the temperate and polar regions, in comparison to these regions ये थोड़े से ज्यादा गर्म होंगे, राइट। और सिर्फ कंपैरिजन की बात हो रही है, तो कुछ केल्प्स जो है यहाँ भी पाए जाते हैं। अब अगर मैं आपको दिखाऊं तो केल्प फॉरेस्ट जो है, जैसा आपको पता लग रहा है, टेम्परेट रीजन्स में और पोलर कोस्टल रीजन्स में है, लेकिन कुछ जो है ट्रॉपिक्स में भी पाए गए हैं। अब ध्यान रखना, ट्रॉपिक्स के भी डीप वाटर्स में पाए गए हैं, बिकॉज जितना पानी के नीचे जाते जाओगे ठंड बढ़ती जाएगी। क्यों बढ़ती जाएगी? बिकॉज मान लो ये सन है या ये वाटर है, सनलाइट एक लिमिट तक ही पेनिट्रेट करेगी, राइट। अल्टीमेटली जो बहुत ज़्यादा डीप वाटर्स हैं वो अभी भी क्या होंगे, कोल्ड होंगे। इसलिए आप देखोगे ट्रॉपिकल में बहुत ही डीपर वाटर्स में भी पाई जाती है, और सबसे लॉन्गेस्ट केल्प जो है ये आर्कटिक रीजन में देखी गई है, ठीक है। ओके, केल्प्स की बात करते हैं। केल्प्स का सिग्निफिकेंस क्या है? देखो बहुत सिंपल सिग्निफिकेंस है। जो काम जो है ट्रीज जमीन के ऊपर कर रहे हैं, केल्प्स जो है जमीन के नीचे कर रहे हैं, रादर पानी के नीचे कर रहे हैं, राइट। सो बेसिकली एक <clears throat> हैबिटेट बना देते हैं for a lot of different organisms to thrive, right. Productive ecosystems है, राइट, जो है आपकी चीजें प्रोड्यूस करें, and they are also considered as keystone species, कि उस पर्टिकुलर रीजन में a lot of other species are depending on these algae for their food और फॉर देयर सर्वाइवल, राइट। तो इस वजह से केल्प फॉरेस्ट में जो ब्राउन सीवीड एल्गी है उसको एज कीस्टोन स्पीशीज भी माना गया है। A lot of organisms in those particular areas feed on these keystone species. Also ये उनको रहने की जगह भी प्रोवाइड करती हैं, काफी प्रोडक्टिव इकोसिस्टम मानी जाती है, इसीलिए they are also suppose to be keystone species in those regions जहां पर ये मिलती हैं। अगर ये वहां नहीं होंगी तो इकोसिस्टम जो है बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब हो जाएगा। सिमिलरली आगे आते हैं, कोस्ट लाइन को प्रोटेक्ट करती हैं। कोस्ट लाइन को कैसे प्रोटेक्ट कर रही हैं? बहुत सिंपल है। मान लो कि पानी एकदम से बह के आ गया, राइट। अब यहाँ पे बीच में इनको रोकने के लिए जो है इस तरह की सीवीड्स हैं, तो पानी जब एकदम से आ रहा है इनका जो स्पीड है वो रुक जाएगी, बीच, बिकॉज बीच में आ गया बम्पर। अब ये बम्पर क्या है? ये बम्पर है जी ये केल्प फॉरेस्ट। होता है गाड़ी भगा रहे हैं आप बहुत तेज से और बम्पर आ गया तो गाड़ी की स्पीड स्लो हो जाती है, आपको करनी पड़ती है, राइट। या एकदम से आगे नहीं जाती, आपकी गाड़ी उछल जाती है, the speed reduces eventually. So this is what is happening with these kelps, they act as bumper. और अगेन जो कोस्ट लाइन है उस पर जो वेव्स आ रही हैं उसकी जो पावर है, उनकी जो स्पीड है, दैट एक्चुअली डिक्रीजेस, राइट। तो जैसा कि मैं आपको बता रही थी ये फूड सोर्स भी मानी जाती है in a lot of countries.
राइट, सिंपल था। तो ये कुछ चीजें हैं जो आप याद रखेंगे। नाउ थ्रेट्स क्या हैं इनको। अब ना आप देखोगे थॉइंग परमाफ्रॉस्ट, जो आर्कटिक में जो सॉइल की लेयर्स हैं, आइस की लेयर्स हैं, जब ये जो है पिघलने लगती हैं बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, तो इससे क्या होगा, जो आर्कटिक में सॉइल है या आइस है, इनमें जो भी सेडिमेंट्स हैं ये पानी में जाने लगते हैं। अब ठंडे पानी में, कोल्ड रीजन्स में जहां जहां केल्प मिलेंगे, अब आप मान के चलो कि सनलाइट जो है एक्चुअली, मान लो ये वाटर है, यहाँ पे केल्प एग्जिस्ट कर रहा है। अब सनलाइट जो है यहाँ से डायरेक्टली आनी थी, लेकिन हुआ क्या कि यहाँ पे जो सेडिमेंट्स थे या जो परमाफ्रॉस्ट से जो आपकी सॉइल आई, जो सेडिमेंट्स आए, जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये मेल्ट करेंगी, थॉ करेंगी, ये जो सेडिमेंट्स हैं ये पानी में आते जाएंगे। अब जब ये सेडिमेंट्स पानी में आते गए तो क्या हुआ, यहाँ पे लेयर बन जाएगी इन सेडिमेंट्स की, तो अल्टीमेटली सनलाइट जो है बहुत ही क्लियरली इन सीवीड्स को नहीं मिल पाएगी, जिनसे इनकी जो लिमिट है वो जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी टू ग्रो। तो इनका भी कहीं ना कहीं plant growth can be hampered if such sediments come into water. ठीक है, याद रहेगा। अब एक very specific point, global warming हो रही है दुनिया में, ठीक है। अब केल्प्स ने जो है खुद को एडजस्ट कर रखा है कि भाई हम तो कोल्ड वाटर्स में ही थ्राइव करेंगे, हाँ हम ट्रॉपिकल रीजन्स में भी आ सकते हैं लेकिन बहुत डीपर रीजन्स में। अब आप इमेजिन करो किसी भी चीज की प्रोडक्टिविटी एक्सट्रीम कंडीशंस में ज्यादा होगी या नॉर्मल कंडीशंस में ज्यादा होगी? ऑब्वियसली नॉर्मल कंडीशंस में। अब इमेजिन केल्प्स, केल्प्स की प्रोडक्टिविटी इतनी ज्यादा है एक्सट्रीम कंडीशंस में, imagine global warming happening, ultimately क्या होगा, केल्प्स को एक स्टैंडर्ड कंडीशन मिल जाएगी, स्टैंडर्ड टेम्परेचर मिल जाएगा इवेंचुअली, जिस टेम्परेचर पे ग्रोथ जो है मैक्सिमम होती है। इमेजिन केल्प जो है आपका एक्सट्रीम कंडीशंस पे ग्रो कर रहा है, अब एक्सट्रीम कंडीशंस में भी ग्रो कर रहा है, और अगर उसे स्टैंडर्ड बेस्ट कंडीशंस मिल जाए, बेस्ट टेम्परेचर मिल जाए जिसपे मैक्सिमम ग्रोथ हो सकती है, तो केल्प्स की प्रोडक्टिविटी कितनी ज्यादा बढ़ जाएगी। बट हमें ये नहीं पता कि ये जो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी इसका इवेंचुअली जो है अंजाम क्या होगा, इसका इवेंचुअली जो है कॉन्सिक्वेंस क्या होगा। तो this is what the news was all about कि कहीं ना कहीं केल्प जो है इंक्रीज हो रहे हैं, आर्कटिक से नीचे के रीजन की तरफ भी बढ़ रहे हैं। तो नीचे की तरफ बढ़ना कि कॉन्सिक्वेंसेस हमें नहीं पता, because we haven't seen how kelps would react in these temperature which cater to the maximum growth. ठीक है जी, तो आपको याद रहेगा। अगेन बाकी आपको पता ही है, फिशेस से पोल्यूशन हो सकता है, कोस्टल पोल्यूशन हो सकता है, राइट। अगेन जो फ्रेश वाटर आएगा आपका, लेट्स से ग्लेशियर से फ्रेश वाटर आया, सैलिनिटी थी, अब इसमें फ्रेश वाटर आ गया।
तो अल्टीमेटली सैलिनिटी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो अल्टीमेटली अकॉर्डिंगली जो है केल्प्स को भी इंपैक्ट करेंगे। अब आपको कोई क्वेश्चन आ जाए केल्प्स पे, आपको बस वहां पे वो ऑप्शन चूज करना है जो आपके कॉन्सेप्ट में आता है। आप केल्प्स कहाँ पाए जाते हैं आपको पता है, केल्प्स की बेसिक <clears throat> क्या है, ये कौन सी सीवीड है ये भी आपको पता है, और क्या इनके थ्रेट्स हैं, क्या इनकी सिग्निफिकेंस है ये भी आपको पता है। आपको दोबारा पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आपको लॉजिक पता होना चाहिए। प्री में चीजें वहां लिखी होंगी, आपको ईजिली रिकग्नाइज हो जाएंगी कौन सा ऑप्शन जो है करेक्ट है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। बन्नी ग्रासलैंड्स, बन्नी ग्रासलैंड्स बहुत ज्यादा न्यूज में है। बेसिकली यहाँ पे एक कम्युनिटी है मलधारी ट्राइब, ठीक है। मलधारी ट्राइब ने रिसेंटली जो है एक केस फाइल किया था कि बन्नी ग्रासलैंड्स में जिस रीजन में वो रह रहे हैं वहां पे बहुत ज्यादा इंक्रोचमेंट्स हैं, और रिसेंटली एनजीटी ने जो है जजमेंट दिया है, एनजीटी ने ऑर्डर किया है कि इंक्रोचमेंट्स जो है हटाई जाए, ठीक है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी। Now the important thing being Banni grassland जो कि गुजरात में है, एशिया का लार्जेस्ट ग्रासलैंड है। पहला सवाल, right, people usually miss these grasslands जब आप पढ़ाई करते हैं। आप बाकी ग्रासलैंड्स पढ़ लेते हैं, वेल्ड पढ़ लेते हैं, पंपास पढ़ लेते हैं, but you forget to read about Banni grasslands, ठीक है। अब बन्नी ग्रासलैंड्स में बेसिकली क्या होता है, एक कम्युनिटी है मलधारी कम्युनिटी, ठीक है। अब ये जो है बन्नी बफलोज के साथ जो है काम करते हैं, ठीक है, बन्नी बफलोज को चराते हैं। पर होता क्या है, क्योंकि ये जो ग्रासलैंड्स हैं, क्योंकि ये समुंदर के पास है, तो इनमें मरीन ग्रासलैंड्स के भी कुछ फैक्टर्स हैं या कुछ फीचर्स हैं। लेकिन अब ये एरिड रीजन में भी आते हैं, जो गुजरात का रीजन है या जो राजस्थान के साथ लग रहा है, वो हमें पता है डेजर्ट वाला एरिड रीजन भी है, तो इसमें कुछ फीचर्स एरिड ग्रासलैंड के भी हैं, राइट। मरीन की जगह वेट ग्रासलैंड्स भी लिख सकते हो। तो अगर ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि मरीन ग्रासलैंड्स में इन दोनों के फीचर्स हैं, वो भी करेक्ट होगा। तो बिकॉज इतना इरेटिक सा जो है वेदर है वहां पे, मरीन ग्रासलैंड्स का भी है, एरिड ग्रासलैंड्स का भी है, तो ये जो बन्नी बफलोज को जो ये मलधारी ट्राइब चराती हैं, इनको हमेशा एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता है। इसीलिए आप देखोगे इनके साथ नोमैडिक ट्राइब शब्द भी ऐड होगा। नोमैड्स क्या होते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। तो ऐसा नहीं कि इन्हें पसंद है कि चलिए जी हम अपना घर बदलते हैं, नहीं, कंडीशंस ऐसी हैं, इरेटिक कंडीशंस हैं, इरेटिक वेदर कंडीशंस हैं, कभी एरिड और कभी wet, because of which they keep on moving, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज तो जो आपकी आंसर होती है बन्नी ग्रासलैंड्स, एशिया का लार्जेस्ट ग्रासलैंड, उसके दो कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता लग गए। दूसरी चीज है क्यों न्यूज में था, मलधारी ट्राइब की वजह से न्यूज में था। So if you get a question on Maldhari tribe कि ये कहाँ से एसोसिएटेड है, या मैच द फॉलोइंग में एक ऑप्शन मलधारी ट्राइब हो, तो अगेन आपको पता है जी बन्नी ग्रासलैंड्स गुजरात से एसोसिएटेड है और इनका बेसिक काम क्या है, बन्नी बफलोज को चराने का, and because of different weather conditions they are becoming nomadic tribes, ठीक है।
चलिए, ये तो हो गई दो चीजें। तीसरी चीज क्या है, बन्नी ग्रासलैंड्स में एक इन्वेजिव स्पीशीज देखी गई है। अगर आपको ये व्हाइट फूल नजर आ रहे हैं, राइट, सो ये बेसिकली जितने भी इन्वेजिव स्पीशीज हैं उनका पार्ट है। सो बेसिकली पहले क्या माना जाता था, या रादर स्पीशीज के नाम से शुरू करते हैं, राइट, प्रोस, प्रोसोपिस जूलीफोला, राइट, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, ठीक है। uh, अब ध्यान देना यहाँ पे जो है क्यों इसको इंट्रोड्यूस किया गया। सो बेसिकली ये जो प्लांट है ये काफ़ी ज़्यादा सैलिनिटी में जो है बनता है, ठीक है। तो इमेजिन करो कि ऐसा माना जाता था जो डेजर्ट्स हैं, जो ग्रासलैंड्स हैं, जो फॉर एग्जांपल आप गुजरात में देखो तो ग्रासलैंड्स या गुजरात के जो रीजन्स राजस्थान से लग रहे हैं, डेजर्ट्स की भी बात है, राइट। तो इन रीजन्स में बहुत ज़्यादा ट्रीज की ज़रूरत होनी चाहिए, वेस्टलैंड है ये तो भाई यहाँ पे तो कुछ उग ही नहीं सकता। तो उन्होंने क्या किया, ऐसा जो है पौधा लगाया, ऐसी ट्री स्पीशीज लगाई जो कि सॉल्ट टॉलरेंट थी और स-, अ, <clears throat> क्योंकि सॉल्ट टॉलरेंट थी इन रीजन्स में भैंस, अ, उग सकती थी तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे लगा दी। लेकिन देखा गया ये इवेंचुअली क्या बन गई, इन्वेजिव स्पीशीज बन गई, राइट। तो ये भी आप याद रखेंगे, अगर इस टर्म को आपको एग्जाम में पूछा जाए किससे एसोसिएटेड है तो आपको याद आना चाहिए, अच्छा बन्नी ग्रासलैंड से मैंने पढ़ा था बिकॉज वहाँ पे डिफरेंट कंडीशंस है, सैलिनिटी से एसोसिएटेड कंडीशंस है, तो ऐसी इन्वेजिव स्पीशीज को लगाने की बात थी जो कि सॉल्ट टॉलरेंट हो, राइट। बहुत डिटेल क्वेश्चन नहीं आएगा आपको इस पे, बस आपको इसका नाम पता होना चाहिए, ठीक है, याद रहेगा। कभी-कभी ना ऐसा भी क्वेश्चन आता है, इसको एनवायरनमेंट से मिक्स भी करते हैं। सो, आपने एनवायरनमेंट में अपनी किताब में शंकर में कुछ, अ, शंकर IAS की जो किताब है उनमें आपने कुछ इन्वेजिव स्पीशीज भी पढ़ी होंगी। So they can give you the name of three four invasive species, और जिसमें से एक ये होगी क्योंकि ये करंट अफेयर्स में रही है, they can ask you what are they associated with, right. तो आपको पता होना चाहिए बेसिकली इन्वेजिव स्पीशीज की बात हो रही है, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सिंपल सी न्यूज़ थी, रिसेंटली पुरी जो है पहली सिटी बनी है इन इंडिया जिसमें कि, अ, टैप से ही you can start drinking. So basically first city of India to have a drink from tap facility, right. Usually क्या होता है, नल में पानी आता है, आप उसे उबालते हैं, या लेट्स से कि आपके घर पे आरओज लगे होंगे तो उनसे पानी पिया जाता है। लेकिन पुरी में जो है ऐसी फैसिलिटी शुरू हुई है in certain regions that you can directly drink from the tap facility. Now you get those two markers, very easy two markers. Recently एक सिटी है वहां पे ड्रिंक फ्रॉम टैप फैसिलिटी शुरू की गई है, what city is it, right. So आपको पुरी का नाम पता होना चाहिए। हो सकता है पुरी की जगह आपको उड़ीसा लिखा हुआ है, that also you should be able to attempt. तो कुछ इजी क्वेश्चन आते हैं, सात आठ इजी क्वेश्चंस आते हैं, हम उनके लिए भी प्रेप करेंगे कि एटलीस्ट हमारे वो क्वेश्चन जो है गलत ना हो, because at the end of the day it's a competition. आपके कॉम्पिटिटर को आता है, आपको भी आना चाहिए, ठीक है। तो जो ऐसे वन लाइनर्स हैं ये भी कुछ मैंने ऐड किए हैं आज की स्लाइड्स में, सो that आप इनके नोट्स बना लें। बहुत ड्वेल नहीं करना इनमें, मेंस के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है, you will have to know कि क्या ये कंडीशंस एक्चुअली हुई हैं, क्या इंफ्रा इतना अवेलेबल है, but that is another discussion, वो हम मेंस में करेंगे, ठीक है। अब साइक्लोन्स की बात करते हैं। अब एक ना स्टैंडर्ड सवाल है कि ज़्यादा साइक्लोन्स जी कहाँ आते हैं, बे ऑफ बंगाल में या अरेबियन सी में।
तो हमेशा से आप पढ़ते आए हो कि बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा साइक्लोन्स आते हैं, ज़्यादा इंटेंस साइक्लोन्स आते हैं दैन अरेबियन सी, ठीक है। अब ध्यान रखना इसकी कुछ कंडीशंस है, UPSC मेंस में भी इन्होंने पूरा सवाल पूछा हुआ है आपसे। तो कंडीशंस क्या है, देखा गया है कि बे ऑफ बंगाल का जो सी सरफेस टेम्परेचर है, let's say this is Arabian Sea, this is Bay of Bengal. अब ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। बे ऑफ बंगाल का जो टेम्परेचर है वो देखा गया है ज्यादा है। अब आपको पता है ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने के लिए एक स्पेसिफिक टेम्परेचर होना चाहिए, आपने कंडीशंस पढ़ी होंगी उनकी प्री के लिए ना, वो कंडीशंस जो है बे ऑफ बंगाल में ही रीच होती हैं, बिकॉज बे ऑफ बंगाल का जो सी सरफेस टेम्परेचर है as compare to Arabian Sea वो बहुत ज्यादा कम है। और एक कांस्टेंट चीज जो बे ऑफ बंगाल में हो रही है कि जो फ्रेश वाटर है फ्रॉम गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा वो भी आ रहा है। So this basically includes into the condition for tropical waters, right? Also अगर मैं आपको बताऊं, रिसेंटली देखा गया है, या उस पर बाद में आते हैं, most cyclones in the Arabian Sea, let's say कि अगर हम अरेबियन सी के साइक्लोन्स की बात करें, ये बहुत ही ज़्यादा लोकल लेवल पे साइक्लोन्स होते हैं। ऑल्सो अगर ये साइक्लोन आ भी रहा है ना, तो वेस्टर्न घाट्स जो है यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं, साइक्लोन को बहुत आगे बढ़ने नहीं देते, बहुत इंटेंस होने नहीं देते। यहाँ पे जो ईस्टर्न घाट्स हैं इस तरह की बड़ी पहाड़ियां नहीं हैं, सो बेसिकली उनको क्रॉस करना आसान है। ऑल्सो बे ऑफ बंगाल में जो टाइफून्स आते हैं, जो बाकी नीचे का वर्ल्ड से टाइफून्स आ रहे हैं, उनके रेमिनेंट्स आते हैं, राइट। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है कि यहाँ पे ज़्यादा साइक्लोन्स देखे गए हैं दैन अरेबियन सी, क्योंकि अरेबियन सी के वहीं के लोकल साइक्लोन्स हैं, लेकिन बे ऑफ बंगाल में मोस्टली हर उस साइक्लोन का रेमिनेंट आ रहा है जो कि नीचे वाले वाटर्स में अवेलेबल है। इसीलिए आप देखते हो बे ऑफ बंगाल में ज़्यादा साइक्लोन्स आते हैं than Arabian Sea, right. Again same चीज़ कि बे ऑफ बंगाल में रेमिनेंट्स आते हैं जो कि बाकी साइक्लोन्स के हैं, लेकिन अरेबियन सी में क्या है, ये लोकल है। अगेन अगर हम आगे बढ़े, वेस्टर्न घाट्स जो है, मैंने आपको बताया वेस्टर्न घाट्स जो है प्रिवेंट करते हैं साइक्लोनिक स्टॉर्म्स को आगे जाने के लिए, लेकिन जो ईस्टर्न कोस्ट है वो हाई इनफ है ही नहीं, तो और ज़्यादा वहाँ साइक्लोन्स जो हैं बढ़ते रहते हैं, इसलिए कोस्टल स्टेट्स में और ज़्यादा साइक्लोन्स आते हैं। When I say that it doesn't, Western Ghats doesn't let these cyclones go to the hinterlands, इन जगहों पे साइक्लोन्स आ ही बहुत कम रहे हैं क्योंकि आगे नहीं पहुंच पा रहे ड्यू टू वेस्टर्न घाट्स। पर अब यहाँ इतनी बड़ी बड़ी पहाड़ियां हैं नहीं, तो आप देखोगे कभी चेन्नई में साइक्लोन आ गया, कभी उड़ीसा में साइक्लोन आ गया, ये एक बहुत बड़ा रीजन है, राइट। तो अगर आपसे कोई कंडीशन पूछता है तो आपको पता है बे ऑफ बंगाल जी ज्यादा गर्म है, बे ऑफ बंगाल पे रेमिनेंट्स आते हैं दूसरे साइक्लोन्स के, अरेबियन सी के साइक्लोन्स क्या है, लोकल हैं, राइट। अगेन वेस्टर्न घाट्स की वजह से हिंटरलैंड तक नहीं पहुंच पाते साइक्लोन्स, और ईस्टर्न घाट्स में क्योंकि इतने बड़े बड़े ईस्ट ईस्टर्न घाट्स नहीं है, इतने बड़े माउंटेन्स नहीं है, अल्टीमेटली बिकॉज ऑफ दैट जो है क्या होता है, चेन्नई उड़ीसा जैसे रीजन्स में साइक्लोन आते रहते हैं। लेकिन now because of global warming trends जो है बदल गए, राइट। ट्रेंड्स कैसे बदल गए हैं, सबसे ज़्यादा जो है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अरेबियन सी का भी टेम्परेचर जो है बढ़ा हुआ है, इसीलिए देखा गया है कि वहां पर भी अब जो है एम्पल एनर्जी मिल जाती है साइक्लोन्स को फॉर्म होने के लिए, राइट। तो ये एक बहुत बड़ी कंडीशन है। जैसे जैसे एल नीनो भी बढ़ेगा, देखा गया है, so you do not know the exact reason why, but ऐसे रिसर्चेज हैं, ऐसा देखा गया है कि जैसे जैसे एल नीनो मोदुकी बढ़ेगा वैसे वैसे जो है अरेबियन सी में जो है साइक्लोन्स जो है और ज़्यादा बढ़ेंगे, राइट। तो इनके एग्जैक्ट रीजंस नहीं है, बट ये चेंजिंग ट्रेंड्स जो है देखे गए हैं, right. So there could be a standard question on कि बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन ज़्यादा क्यों आते हैं। अब आपको कॉन्सेप्ट पता है, जो भी ऑप्शंस इन कॉन्सेप्ट को केटर करेगा you should be able to answer. दूसरा, चेंजिंग ट्रेंड्स हैं, ट्रेंड्स के बारे में थोड़ी सी कम पॉसिबिलिटी है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, there might be a question, ठीक है। चलिए क्लाउड बर्स्ट पे आते हैं। नाउ क्लाउड बर्स्ट आप देखते हो उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा न्यूज़ रही है। अब क्लाउड बर्स्ट में हम क्या पढ़ते हैं कि क्लाउड बर्स्ट बादल फट रहा है, सो बेसिकली रेनफॉल बहुत ज़्यादा है सडनली एक जगह पे, पर इसका मैकेनिज्म क्या है हम ये पढ़ने की कोशिश नहीं करते। क्लाउड बर्स्ट में जो है आपकी ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है। आपने तीन तरह की रेनफॉल पढ़ी है अपने लिए, राइट। अब ओरोग्राफिक रेनफॉल में बेसिकली क्या होता है कि पहाड़ के एक तरफ जो है सारी की सारी मेजॉरिटी रेनफॉल हो जाती है, राइट। हवाएं जा रही हैं, हवाएं जो है नीचे से ऊपर की तरफ जा रही हैं। अब होता क्या है, जब मान लो, सिंपल मान लो कि एक पहाड़ है, राइट, जितना जितना ऊपर जाओगे टेम्परेचर क्या होगा, घटेगा, क्योंकि ठंड बढ़ेगी पहाड़ पे। उत्तराखंड की बात अगर हम कर लें तो नीचे जो है कंपैरेटिवली हॉट या वार्म एयर होगी और ऊपर जो है कोल्ड एयर होगी in comparison to each other, right. अब हॉट एयर की tendency to hold more moisture बहुत ज़्यादा होती है, कोल्ड एयर की टेंडेंसी टू होल्ड मॉइस्चर बहुत ज़्यादा कम होती है, राइट। तो अल्टीमेटली क्या होगा, जैसे जैसे हवा ऊपर की तरफ जाती जाएगी the tendency to hold moisture would be less. नीचे तो बहुत ज़्यादा मॉइस्चर था हवा में, ऊपर पहुंचे तो टेंडेंसी टू होल्ड मॉइस्चर कम था, इसीलिए मॉइस्चर जो है यहाँ पे पानी के फॉर्म में बह गया, राइट। और जब यही हवाएं दूसरी तरफ गई पहाड़ के, तो इस तरफ तो सारा मॉइस्चर ऑलरेडी जो है खत्म हो चुका था, तो जब इस तरफ आई तो मॉइस्चर बहुत ही ज़्यादा कम बचा हुआ था। So this is what happens in orographic rainfall, right. अब इमेजिन करो, या मैं दोबारा बता देती हूँ आपके लिए, ओरोग्राफिक रेनफॉल में क्या हुआ, पहाड़ था, गर्म हवा ऊपर की तरफ गई, गर्म हवा की टेंडेंसी थी ज़्यादा मॉइस्चर लेने की, तो पूरे रूट में जो है वो मॉइस्चर इकट्ठा करती नहीं, लेकिन जब ऊपर पहुंची कोल्ड रीजन्स में, अब the tendency to hold the moisture कम हो गया, तो क्लाउड्स से सारी की सारी रेनफॉल यहाँ पे हो गई। अब जब ये मॉइस्चर लेडन हवा दूसरी तरफ गई, बहुत ज़्यादा हवाएं थी ही नहीं, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं था हवाओं में, तो वहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा हुई नहीं। अब इमेजिन हिमालयाज, उत्तराखंड में हिमालयाज है, अगेन पहाड़ की बात हो रही है, सो ओरोग्राफिक रेनफॉल यहाँ पर भी होगी। Now what happens is, Uttarakhand की पहाड़ियों में एग्जैक्ट सेम चीज होती है। सो, हॉट एयर राइज कर रही है, अगेन यहाँ पे क्योंकि टेंडेंसी कोल्ड एयर में कम हो जाएगी टू होल्ड मॉइस्चर, यहाँ पे हो जाएगी आपकी बहुत सारी रेनफॉल एकदम से, राइट। अब imagine the same thing happening in Uttarakhand, right, कि उत्तराखंड में पहाड़ी है और एक तरफ सारी रेनफॉल हो गई, राइट, और एक तरफ रेनफॉल के अलावा भी क्या हुआ है, यहाँ पे पहाड़ियां, यहाँ पे है जी आपकी ढलान या स्लोप। तो सडनली जो रेनफॉल हो गई शायद उससे इतना ज्यादा डिस्ट्रक्शन नहीं होता अगर यहाँ पे स्लोप नहीं होता। स्लोप में आप देखोगे पानी और तेजी से बहने लगता है। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, the idea of orographic rainfall along with the slope, such slanting slope, cloud burst जो है बहुत ही ज्यादा जो है डिस्ट्रक्टिव हो जाता है in hilly regions like Uttarakhand, because वहां पे बहुत सारी पहाड़ियां, आप देखोगे आपने ग्रेटर हिमालयाज, लेसर हिमालयाज जैसी पहाड़ियां पड़ी होंगी। So because of existence of पहाड़ियां वहां पे ये जो रेनफॉल है ये ज्यादा जो है डिस्ट्रक्टिव हो जाती है। ठीक है जी, याद रहेगा। और इसी वजह से पहाड़ियों की वजह से पानी और ज़्यादा बह जाता है। सो बेसिकली क्लाउड बर्स्ट है क्या, इंटेंस रेनफॉल छोटे से रीजन में, राइट। और बेसिकली अगर मैं आपको आईएमडी की डेफिनेशन बताऊं तो उन्होंने जो है वैल्यूज भी एसोसिएट कर रखी हैं, वैल्यूज भी याद रख सकते हैं, लेकिन मैकेनिज्म जो है यही है क्लाउड बर्स्ट का, specifically with regions like Uttarakhand orographic rainfall. तो आपको कॉन्सेप्ट पता है, कोई सवाल आपको आ जाए आप जो है उसको गलत नहीं करेंगे। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। बस एडिशनल कुछ चीज़ें थी, क्लाइमेट चेंज में देखा गया है कि इनकी जो इंटेंसिटी है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, राइट। और जब बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, बहुत रेनफॉल होगा, तो अल्टीमेटली क्या होंगे, फ्लैश फ्लड्स डेफिनेटली आ जाएंगे। ठीक है, but again you should only know the concept. चलिए ग्लेशियल आउटबर्स्ट देखते हैं। आपने रिसेंटली उत्तराखंड में देखा होगा that Tapovan tragedy and everything, कि ग्लेशियल आउटबर्स्ट हो गया उसकी बात हुई। Now what is a glacial outburst? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। ग्लेशियर है जी, ग्लेशियर में है बहुत ज़्यादा आइस या बर्फ जिसे आप कह रहे हो, राइट। जब ग्लोबल वार्मिंग होगी वो पिघलेगा तो ये पानी सारा कहाँ पे इकट्ठा होगा, आसपास जो उनके डिप्रेशंस हैं। अब इन डिप्रेशंस को आप कह देते हो लेक, राइट। अब <clears throat> जनरली भी ये चीजें हो ही रही हैं, राइट, लेकिन व्हाट हैपेंड इन उत्तराखंड ये मैं आपको स्पेसिफिकली बताऊंगी, ठीक है। अब हुआ क्या कि इन जनरल भी तो ग्लेशियर कुछ ना कुछ हद तक मेल्ट कर ही रहे हैं, लेकिन ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, हीटिंग बढ़ रही है, तो ग्लेशियर और जो है तेजी से मेल्ट कर रहे हैं और ये पानी कहाँ पे इकट्ठा हो रहा है, लेक पे। और इसी लेक से अगर आप देखो पानी जो है ढलानों से होते हुए जो है उत्तराखंड में नीचे आ जाता है एंड सच ट्रेजेडीज हैपन। तो ग्लेशियल आउटबर्स्ट में it starts from a glacier. Now what has happened in Uttarakhand मैं आपको स्पेसिफिकली बताती हूँ। So let's assume this was the region, this was the slanting जहां पे सारा कुछ हुआ है, ठीक है। अब स्लांटिंग के ऊपर वाले रीजन में जो है यहाँ पे है आपके अगेन हिमालयाज।
राइट। ये है ग्लेशियर से भरे हुए हिमालयस, राइट। बर्फ है यहाँ पे, पिघलेगी, पानी नीचे आएगा। लेकिन अब यहाँ पे जो नीचे वाले रीजन हैं, यहाँ पे जो आपका टेरेन है, उस टेरेन में पाए जाते हैं बहुत ज़्यादा सेडिमेंट्स, राइट। अब कंडीशन इमेजिन करो, ऊपर से बहुत पानी आया इन द रीजन जहां बहुत ज्यादा सेडिमेंट्स हैं, तो पानी तो नीचे आई, सेडिमेंट्स यानी वो मिट्टी भी साथ में बहाई। तो अब आप सोचो, पानी आया, सेडिमेंट्स आई स्पेसिफिक ढलान में, तो कितना फास्ट जो है फ्लैश फ्लड नीचे की तरफ आया होगा। तभी आप देखोगे तपोवन जैसे रीजन्स जो है, तपोवन जैसे जो प्लांट्स हैं, that actually have been destroyed. तो तीन कंडीशंस क्या है, हिमालय से ग्लेशियर्स, नीचे वाले रीजन सेडिमेंट्स हैं विद द स्लांटिंग रीजन्स। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, यहाँ पे ग्लेशियल आउटबर्स्ट से बहुत ही ज्यादा जो है फ्लैश फ्लड आ गए। ठीक है जी, अब आप इन चीजों को नहीं भूलेंगे, किसी भी फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन दिया हो, you should be able to answer. चलिए, space rice has been news. तो ये बेसिकली स्पेस राइस जो है बहुत बढ़िया फोटो थी I thought किसी न्यूज़पेपर में, तो चाइना से एसोसिएटेड है। So there could be a direct question, simple question कि रिसेंटली किसी कंट्री ने स्पेस राइस की बात की है, वो कौन सी कंट्री आपको बताना चाहिए, चाइना। सो बेसिकली ना आज की बात नहीं है, चाइना बहुत सालों से जो है स्पेस में हर बार राइस भेजता है। ठीक है, अभी जो इनका मून पे मिशन गया था, राइट, दैट पर्टिकुलर मिशन में इन्होंने राइस भेजा था। तो बेसिकली द आइडिया इज कि जब राइस जो है स्पेस की कॉस्मिक रेडिएशन जीरो ग्रेविटी में जाता है तो उनके जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स बदल जाते हैं और जो उनकी यील्ड है वो बढ़ जाती है। तो हर बार कोशिश की जाती है कि जब स्पेस में इस राइस को लिया जाए तो प्रिज्यूमेबली क्योंकि they come under cosmic radiation, zero gravity, इनका जेनेटिक मेकअप बदल जाएगा और राइस की जो प्रोडक्टिविटी वो बढ़ जाएगी। तो अब इसी राइस को वापस लाया गया है और जो है चाइना में दोबारा से इनको लगाया गया है आगे प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए। So basically the idea is food security पे काम करना चाहते हैं ये, प्लस इवेंचुअली इनके एक्सपोर्ट्स पर भी काम करना चाहते हैं। तो स्टोरी लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, but I can always ask you कि कौन सी कंट्री से एसोसिएटेड है, आपको पता होना चाहिए चाइना। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, अफगानिस्तान में, because Afghanistan has been in news बहुत ज़्यादा, एक करेज सिस्टम ऑफ इरिगेशन है, राइट right? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया के भी जो डेक्कन रीजन्स है या लेट्स से बहुत ज़्यादा जो नीचे वाले रीजन्स हैं, बीजापुर गोलकोंडा वाले रीजन्स, वहाँ पे बहुत ज़्यादा करेज सिस्टम ऑफ इरिगेशन देखा गया। अब करेज सिस्टम ऑफ इरिगेशन बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बहुत सिंपल है कि बेसिकली आप ये मान के चलो कि अफगानिस्तान में बहुत सारे ड्राई रीजन्स भी हैं, राइट। तो पानी का इवेपोरेट होना बहुत ईजी होता है। तो क्या करते हैं, अंडरग्राउंड इरिगेशन करते हैं। अंडरग्राउंड जो है आप पानी की अवेलेबिलिटी करा देते हो कुछ इस तरह, राइट। और उसके बाद क्या करते हो, ऐसे आप माउंट्स बना देते हो कि भाई जब जब जहां जहां पानी यूज हो वहां वहां के लिए पानी यहाँ से बाहर ले आ जाए। That's it. So basically Karez system of irrigation is underground system of irrigation, जहां पे एक पूरा मैकेनिज्म बनाया जाता है, ये पाइप्स और ये इनके आउटलेट्स। तो सारा पानी यहाँ स्टोर किया जाएगा, जहाँ पर भी ज़रूरत है उस आउटलेट से पानी को निकाल लिया जाएगा। सो, ऐसे भी क्वेश्चंस आपको हिस्ट्री में भी आ जाते हैं ज्योग्राफी से associated, that the term karez has been in news, what is it associated with? या let's say आपने हिस्ट्री में कोई इरिगेशन सिस्टम्स पढ़े हैं, so karez can be one of the options. Let's say तीन ऑप्शंस दिए कि ये तीन टर्म्स न्यूज में थी और आप बताइए किससे एसोसिएटेड है, राइट। UPSC में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, हमें उनके लिए भी प्रिपेयर करना है। So if you get the term karez, आपको पता है this is underground system of irrigation, जो कि अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा देखी गई है। There were lot of articles कि will Afghanistan now under Taliban will be able to survive this sort of irrigation और not, but इसके कुछ एग्जाम्पल्स गोलकोंडा, बीजापुर जैसे रीजन्स में भी है इंडिया में, इसीलिए this becomes important for you. ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। पिंक बोलवर्म, पिंक बोलवर्म आपको पता है कॉटन का पेस्ट है। So basically what happens is, जब ये पेस्ट कॉटन में लग जाता है, राइट, तो होता क्या है, ये बेसिकली <clears throat> कॉटन की जो बॉल्स हैं उन पे एग्स ले कर देते हैं। एग्स ले करने के बाद जब ये थोड़े थोड़े बड़े होते हैं, लार्वा स्टेज पे आते हैं, ये उन कॉटन बॉल्स को खाना शुरू कर देते हैं। तो जो कॉटन के फाइबर्स हैं उनको खाना शुरू कर देते हैं, तो अल्टीमेटली जो बेस्ट क्वालिटी आपकी बननी चाहिए वहां तक नहीं चीज़ बन पाती, यील्ड भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। So pink bollworm is associated with cotton. तो स्टैंडर्ड क्वेश्चन आएगा कि लेट्स से <clears throat> पिंक बोलवर्म कौन सी फसल से एसोसिएटेड है, आपको पता होना चाहिए कॉटन की बात हो रही है। मैच द फॉलोइंग भी आ सकता है, उसके लिए भी आपको प्रिपेयर्ड रहना है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। यस, स्नीस नॉट आउटब्रेक हुआ है टर्की में। पहले तो ना टर्की के बारे में बहुत सिंपल सी चीज समझिए आप। टर्की में यहाँ पे आप देखोगे इस्तांबुल करके रीजन है, राइट। सो टर्की का जो इस तरफ वाला पार्ट है, this belongs in Asia, right, और जो टर्की का ये वाला पार्ट है, ऐसा कहते हैं कि ये यूरोप का पार्ट है, right. So basically Turkey is a transcontinental country. Transcontinental country क्या होती है? जो कि एक से ज्यादा कॉन्टिनेंट्स में लाई करती है। सो टर्की का एक पार्ट आता है एशिया में, एक पार्ट आता है जी यूरोप में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। रशिया में भी ऐसा ही है। रशिया में मैंने आपको बताया कई बार कि let's say this is Russia, यहाँ पे आते हैं आपके यूराल माउंटेन्स, तो इस तरफ right side is Asian Russia and left side is European Russia. तो रशिया भी जो है आपका ट्रांसकॉन्टिनेंटल कंट्री माना जाता है। ठीक है, चलिए अब ये जो <clears throat> ऐसा वाला रीजन है, इस्तांबुल वाला रीजन है, इसके आसपास जो एजियन सी है, वहां पे कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर्स देखे गए हैं। जो ये आप ब्राउन रीजन्स या ग्रे रीजन्स देख रहे हैं, ये बेसिकली पानी पर बहुत ही ज्यादा मोटी लेयर बन गई है, राइट। सो बेसिकली जो एग्रीकल्चर रन ऑफ होता है, मैं आपको यही समझाती हूँ, जो एग्रीकल्चर रन ऑफ है या जो जो पोल्यूशन से रन ऑफ है, फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन हो सकता है, कोई भी और कंपोनेंट हो सकता है, वो पानी के ऊपर जो है इन्होंने मोटी लेयर बना दी है।
तो अल्टीमेटली क्या होगा, इस पूरी एल्गी की जब लेयर बन गई तो यहाँ से सनलाइट जो डायरेक्टली आनी चाहिए थी अब वो क्या हो गई, ऑब्स्ट्रक्ट हो गई, जिसकी वजह से क्या होगा, जो नीचे का इकोलॉजी है, नीचे का इकोसिस्टम है, वो जो है कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय होने की तरफ बढ़ेगा, राइट। नीचे जो भी ग्रोथ होनी चाहिए वो होगी नहीं, राइट। जो वहाँ की मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी they will also start dying, right. So sneeze knot के बारे में अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है तो वो भी आपको पता होना चाहिए। सो बेसिकली ये ग्रे या ग्रीन स्लज है, राइट, जिसका बेसिक <clears throat> काम क्या है, बेसिकली लेट्स से कि ये बेसिक लेयर किस चीज़ की है, एल्गी की लेयर है, राइट। और ये क्यों बन गई है, बिकॉज एल्गी के साथ साथ बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री से न्यूट्रिएंट्स या पोल्यूशन की वजह से न्यूट्रिएंट्स आ गए हैं, राइट। और न्यूट्रिएंट्स के बढ़ने की वजह से क्या होगा, जो नीचे की इकोलॉजी है that will actually get affected, right. So if they get your question about sneeze knot, आपको एल्गी के बारे में पता है और आपको इसके हार्मफुल इफेक्ट्स भी पता है, और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये सारा प्रोसेस जो है और ज़्यादा आगे बढ़ता रहेगा। So any question that you get, you should be able to answer it now. सारे कॉन्सेप्ट्स आपको पता है। नाउ दो चार <clears throat> क्विक पॉइंटर्स, क्योंकि हम टर्की की बात कर रहे हैं, कर्ड्स जो है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। You get such questions, for example एक दो साल पहले क्वेश्चन आया था, the term Rohingyas has been news, कौन सी कंट्री से एसोसिएटेड है? तो आपको पता है रोहिंग्याज म्यांमार से एसोसिएटेड है। सिमिलरली कर्ड्स पे क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी चार कंट्रीज जो है इनके रीजन्स को आप कर्ड से एसोसिएट करते हो, तो इनका बैकग्राउंड क्या है, why they are talking about Kurdistan, that is an entire mains का डिस्कशन। फिलहाल आप चार कंट्रीज को जो है याद रखिए, Turkey, Syria, Iraq and Iran. याद कर लीजिए, Turkey, Syria, Iraq and Iran जो है इनको यहाँ से कर्ड्स एसोसिएटेड है, कर्डिस्तान बनाना चाहते हैं बेसिकली ये, राइट। तो <clears throat> डायरेक्ट पॉइंट है, बेसिक्स हम डिस्कस नहीं करेंगे, आप बस पॉइंटर्स याद रखेंगे। सिमिलरली उइघुर मुस्लिम्स आपको पता है जिंगजियांग प्रोविंस ऑफ चाइना से एसोसिएटेड है। बहुत इंपॉर्टेंट रीजन क्या है कि न्यूज़ में रहता है कि देखा गया है कि बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रहे हैं, इसका बहुत बड़ा रीजन एथनिसिटी भी है, right. Although it will not be asked in prelims, लेकिन जो इनकी एथनिसिटी है देखा गया है वो चाइना के लोगों से ना मिलते हुए बहुत ज़्यादा सेंट्रल एशिया से मिलती है, राइट। तो ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न माना गया है कि उइघुर मुस्लिम्स को जो है उनके साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता according to a lot of sources, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। कैरन रेबल्स अगेन म्यांमार से एसोसिएटेड है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं, प्री क्योर में मैंने काफ़ी डिटेल में डिस्कस भी किया है इनका बैकग्राउंड। अगेन अगर आपको कचिन स्टेट पूछा जाता है किससे एसोसिएटेड है, तो अगेन म्यांमार से एसोसिएटेड है। ये कुछ म्यांमार में ना बहुत ज़्यादा एथनिसिटीज़ मिलती हैं, तो every ethnicity basically want their own region, right. तो इस वजह से इश्यूज है। सिमिलरली आपको रोहिंग्यास के बारे में पता है, आपको कचिन स्टेट पता है, आपको कैरन पीपल पता है, अभी याद रखेंगे आप, या राइट। इनमें background will not be discussing, लेकिन ये पॉइंटर्स हैं जो कि आप याद रखिए।
सिमिलरली आपको फाक रेबल्स पता है, कोलंबिया से एसोसिएटेड है। सिमिलरली बोको हराम आपको पता है कहाँ से एसोसिएटेड है, नाइजीरिया से। सो, ये सारी चीज़ें हम अज्यूमिंग दैट you know, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आईआर में पढ़ते हैं आप, सिक्योरिटी में पढ़ते हैं, लेकिन पॉइंटर्स दे रही हूँ मैं सो दैट अगर आपने नहीं पढ़ा है आप इनको जो है याद कर लीजिए, राइट। अगेन नेक्स्ट चीज, ग्लेशियर मेल्टिंग। सो <clears throat> हिंदू कुश रीजन आपको पता है, राइट। अब हिंदू कुश माउंटेन्स जो हैं बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आया है दैट ये जो है मेल्ट कर रहे हैं। तो ना आप ध्यान रखना कि <clears throat> हिंदू कुश रीजन जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिवर सिस्टम्स है, right. Indus, Brahmaputra river systems के बहुत ज़्यादा ट्रिब्यूटरीज या डिस्ट्रीब्यूटरीज पाई जाती हैं। Let's say Hindu Kush system melts, right, तो सबसे पहला प्रॉब्लम क्या होगा, रिवर सिस्टम्स इससे प्रभावित होंगे। क्यों? रिवर में ऑलरेडी पानी है, ग्लेशियर्स और आ गए जी, उनका पानी और आ गया, तो अल्टीमेटली रिवर्स जो है will be flooded, flash floods आ जाएंगे। जिन रीजन में सेडिमेंट्स हैं, सेडिमेंट्स की वजह से रिवर के कोर्सेज भी बदल जाएंगे। अकॉर्डिंगली जो एग्रीकल्चर है, मानसून है, ये भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा। और रादर अगर मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जब आप मानसून पढ़ते हो, आप पढ़ते हो यहाँ से जो है हवाएं आ रही हैं और बिकॉज ऑफ हिमालय एक स्टेप नीचे आ जाता है, एक तिब्बतियन प्लेटू से ऊपर की तरफ चला जाता है। इफ दिस मेल्ट्स तो ये सारी हवाएं ऊपर की तरफ नहीं जाएंगी, रुकेंगी नहीं, अल्टीमेटली कहाँ आ जाएंगी, इंडिया के अंदर आ जाएंगी। ये आप पढ़ते हो जब आप नॉर्थ वेस्ट सर्दियों की बात करते हो। जब आप और मानसून की बात करते हो और आप पढ़ते हो कि ऊपर से आर्कटिक से ठंडी हवाएं आती हैं पर वो रुक जाती हैं, क्यों? क्योंकि हिमालय खड़ा है। UPSC ने एक ऑप्शन भी दिया हुआ है कि सिग्निफिकेंस ऑफ हिमालय पे क्वेश्चन था और एक सिग्निफिकेंस क्या था कि जो ऊपर से आर्कटिक से ठंडी हवाएं आ रही, हिमालय उनको रोक लेता है। तो अगर वहां पे हिंदू कुश माउंटेन्स ना हो, ऊपर के रीजन्स ना हो, तो अगेन वो हवाएं जो है इंडिया की तरफ आ जाएंगी, राइट। तो अगेन एक्सट्रीम टेम्परेचर्स हो जाएगा इंडिया में, मानसून में बदलाव आएंगे, people will have to migrate. जो यह बायोडाइवर्सिटी है उन रीजन्स में, वहां पर भी जो है बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ेगा, right. So if you get a question associated with it, आपको बेसिक ऑप्शंस पता है, आपको थोड़ा आइडिया हो गया है, you should be able to mark answers. The best thing about pre being, I always say this, options आपके सामने ही हैं, आपको बस सही ऑप्शंस जो है पहचानने। यहाँ पे ना एक ट्रिविया है, लेकिन ऐसा देखा गया है ऑल्दो कराकोरम भी कुछ इन्हीं रीजन्स में आता है, वहाँ पे ग्लेशियर मेल्टिंग बढ़ी नहीं है, राइट। uh, बहुत ही रफली वो कहते हैं कि इसका रीज़न है वेस्टर्लीज, पर अभी भी इन पे बहुत ज़्यादा चर्चा चल रही है कि किस वजह से वेस्टर्लीज का एग्जैक्ट सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है। They will not ask you this, बस मैंने बस आपको एक एडिशनल चीज़ बता दी। चलिए आगे बढ़ते हैं, उमनगोट। सो मेघालय में जी एक रिवर है उमनगोट रिवर, कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बनने की बात थी यहाँ पे, तो रिसेंटली उसको बंद किया गया है। Why I am talking about this, this is India's cleanest river. Can you see what sort of clean images there, पूरा नीचे तक आपको नजर आ रहा है। सो इंडिया की क्लीनेस्ट रिवर कौन सी है? उमनगोट रिवर, मेघालय में। चलिए Chenab bridge, again one liner, वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज कौन सा है? चिनाब ब्रिज, ठीक है। अब ध्यान रखना इसकी सिग्निफिकेंस पता है क्या है? अगर आपको अर्थक्वेक जोन्स पता है इंडिया में, जोन फाइव में आता है ये रीजन जहां पे बनाया गया है, तो इतना ज्यादा अर्थक्वेक प्रोन रीजन में इतना बड़ा वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज बनाना बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है इंडिया के लिए, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जब आपको इंफ्रा से एसोसिएटेड क्वेश्चंस मेन में मेंस में आते हैं ना, वहां पे ये चीजें जरूर कोट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन। ये जो फोटो दी गई है ना, राइस फील्ड्स की दी गई है। हम राइस के साथ क्या पढ़ते हैं कि जहां भी ज़्यादा रेनफॉल है वहां आपको जो है राइस मिलता है, राइट, बिकॉज राइस के लिए बहुत ज़्यादा पानी होना चाहिए। लेकिन देखा क्या गया है कि <clears throat> राइस फील्ड्स को यूजली फ्लड कर दिया जाता है पानी से। Rice is not an aquatic crop. हाँ, पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बट ओवरफ्लो ऑफ वाटर की ज़रूरत नहीं है। बट देखा गया है कि राइस फील्ड्स को ओवरफ्लो कर दिया जाता है पानी से। अब इसकी दिक्कत कहाँ है मैं आपको बताऊं, बिफोर आई स्टार्ट दिस. आप जब राइस की खेती करते हो, आप एनवायरनमेंट में पढ़ते हो कि वर्ल्ड का बहुत मेजॉरिटी मीथेन जो है राइस फील्ड से आ रहा है। उसका रीजन क्या है? जब आप राइस फील्ड को पूरा पानी से भर देते हो, at that point of time जो है सनलाइट जो है वो रुक जाती है। लाइक सनलाइट जो है जो नीचे वाली लेयर्स तक पहुंचनी थी वो बहुत ही ज़्यादा सही तरीके से नहीं पहुंच पाती, बिकॉज कॉन्स्टेंटली जो है आपका पानी फ्लडेड है। तो होता क्या है, जो नीचे के ऑर्गेनिजम्स हैं दे स्टार्ट सिक्रीटिंग मीथेन। अब क्योंकि ये ऑर्गेनिजम्स मीथेन सिक्रीट कर रहे हैं और पानी कॉन्स्टेंटली भरा हुआ है, वो अल्टीमेटली मीथेन ही सिक्रीट करते रहते हैं। इस वजह से देखा गया है कि राइस फील्ड से वर्ल्ड का मोर देन, बहुत सारी ऐसे स्टडीज कहती हैं कि वर्ल्ड का मोर देन 25% जो राइस फील्ड्स हैं वो मीथेन जो है एमिट कर रही हैं। तो उसका रीजन क्या है? ओवर फ्लडेड वाटर, जिसकी जिसकी वजह से सनलाइट जो है रुक जाती है, अल्टीमेटली प्रॉपरली पेनिट्रेट नहीं कर पाती एक पॉइंट के बाद, and the organism start producing methane, right. तो कुछ इसी चीज को केटर करने के लिए और <clears throat> जो आपकी प्रोडक्टिविटी है उसको भी बढ़ाने के लिए सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन होता है। तो चार बेसिक पॉइंट है यहाँ। पहले वो सॉइल फर्टिलिटी मैनेजमेंट पे काम करते हैं। किस तरह काम करते हैं? ऑर्गेनिक मैन्योर यूज करते हैं। फिर प्लांटिंग मेथड भी इनका डिफरेंट है। ये ना <clears throat> बहुत ही जो यंग सीडलिंग्स होते हैं आठ दस दिन वाले, उनको ही जो है प्लांट कर देते हैं वाइडर स्पेसिंग पे, सो दैट वाइडर स्पेस मिले when they are growing, right. दूसरा पॉइंट ये था। तीसरा सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन में क्या है, वीड कंट्रोल बहुत ही ज़्यादा है। कुछ कुछ दिन बाद जो है वीड कंट्रोल एक्टिविटी होती रहती है। And the fourth thing being irrigation management जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इरिगेशन करते समय कॉन्स्टेंटली फ्लड नहीं कर देते राइस को, राइट। ध्यान रखा जाता है कि किस लेवल तक इरिगेशन करनी है, because this ultimately helps you to control the entire emission of methane. तो system of rice intensific sorry system of rice intensification में ये चार स्टेप्स हैं जिनका बेसिक एजेंडा क्या है, यील्ड भी मैक्सिमम हो प्लस जो मीथेन का जो मुद्दा है वो भी रिजॉल्व किया जाए। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट, इसके साथ ही ये न्यूज़ में था Saguna rice technique. Saguna rice technique भी ना बहुत सिंपल है, बेसिकली यहाँ पे ना टिलिंग नहीं करते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ होता क्या है। सो बेसिकली जब आपको बीज बोने हैं कुछ इस तरह की चीज़ों से, इसके नीचे ना ऐसी लाइंस होती हैं बड़ी बड़ी, इनसे गड्ढे करते हैं और उन गड्ढों में फिर वो बीज डालते हैं, राइट। सो बेसिकली जो है ये जो पूरा सिस्टम होता है ना टिलिंग का, कि पूरे फील्ड को तैयार किया जाता है दोबारा फसल बोने के लिए, ये नहीं करते, राइट। जीरो टिलेज वाला काम है यहाँ पे। सो बेसिकली let's say कि आपने एक फसल बोई, जब आप बो रहे थे आपने उसको टिलेज नहीं किया, राइट, आपने ऐसा कोई काम नहीं किया, आपने बेसिकली इन ये जो नेल्स हैं इसके नीचे उससे आपने गड्ढे किए, उन्हीं गड्ढों में आपने चीज़ें भर दी, राइट, स्पेसिंग बहुत ज़्यादा बढ़िया रखी, और जब आपका पूरा का पूरा फसल बाहर आ गई उसके बाद भी आपने टिलिंग नहीं की, बल्कि उसी जगह पे आपने दोबारा से ये सारा प्रोसेस शुरू कर दिया। This is your Saguna rice technique, ठीक है। तो बेसिक पॉइंट पता है क्या है कि जीरो टिल होता है जो कि इवेंचुअली कॉन्जर्वेशन एग्रीकल्चर का पार्ट बना होता है। सो बेसिकली क्रॉप्स रोटेट तो कर रहे हैं लेकिन नो प्लोइंग, पडलिंग और ट्रांसप्लांटिंग, कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा, वहीं पे जो है चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। सो बेसिकली प्रिसाइज काम किया जाता है कि यहाँ यहाँ पे ये चीज़ उगाई जाएगी और किस तरह से उगाई जाएगी। This is your Saguna rice technique. So basic point क्या है, जीरो टिलिंग है, there is no ploughing, flooding और ट्रांसप्लांटिंग राइस, ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉल आर्मी वर्म, जो फॉल आर्मी वर्म है अगर मैं आपको दिखाऊं, आ, मैं आपको दिखाती हूँ, yes. So fall army worm जो है ये मेज़ पे बहुत ज़्यादा रहते हैं। मेज़ को I hope you know queen of cereals भी कहते हैं। सो फॉल आर्मी वर्म जो है ये मेज़ पे अटैक करते हैं और इंडिया की नहीं, नेटिव स्पीशीज़ नहीं है, ये बेसिकली यूएस से इंडिया की तरफ आई है, राइट। तो बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि किस तरह से आई हैं, तो there is no exact mechanism for it, but देखा गया कि जब यूएस ने अपना मेज़ जो है, जो अपने कॉर्न्स हैं एक्सपोर्ट करने शुरू किए, तो उनके बाद ही ये चीज़ देखी गई है कि फॉल आर्मी वर्म जो है इंडिया की तरफ भी आया। और इंडिया में बहुत ज़्यादा क्यों उगता है, बढ़ जाता है, because it's a tropical region. तो जब भी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होगा, रेन बहुत ज़्यादा नहीं होगी, तो देखा गया है कि फॉल आर्मी वर्म जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। असम में इसका अटैक हुआ था the last time it was in news. तो वर्ल्ड में क्योंकि ये एक प्रॉब्लम है तो global action for fall army worm control भी जो है ये चला हुआ है, एफएओ जो है इसको केटर करती है। तो ना इन चीज़ों पे आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि फॉल आर्मी वर्म किससे एसोसिएटेड है, तो आपको पता होना चाहिए मेज। और ये ट्रॉपिकल रीजन्स में ज़्यादा होता है because वहाँ पे हाई टेम्परेचर्स और जो रेन की एब्सेंस है, जब ऐसी कंडीशंस मिलेंगी वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा देखा गया है। तो इन पे इलेबोरेट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ये किसी एक क्वेश्चन का पार्ट होते हैं, कोई एक सेंटेंस होते हैं, कोई एक ऑप्शन होते हैं, हमें उनके लिए भी प्रिपेयर करना है। Next, T R four Panama disease.
<clears throat> बनाना के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक डिजीज़ है। ये आप देख रहे हैं कुछ इस तरह से पेड़ पौधे हो जाते हैं। और ये भी मैं आपको बता देती हूँ, बेसिकली ये एक फंगस का पार्ट है, राइट। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा नाम है फंगस का, आपसे पूछेगा नहीं एग्जाम में, बट याद करने वाली चीज़ क्या है, ये पूरा फंगस ऑन दी होल जो है बनाना के लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं है। इस फंगस का एक पर्टिकुलर स्ट्रेन है जो कि T R four tropical race four कहलाता है। वो जो पर्टिकुलर स्ट्रेन है वो बनाना के रूट्स में चला जाता है और रूट से फिर सब जगह फैल जाता है। उनके प्लांट्स येलो हो जाते हैं, आप बनाना के अंदर देखोगे कुछ ब्लैक कंडीशंस हो जाती हैं। सो बेसिकली टी आर फोर किसके लिए है, बनाना के लिए, और इसको आप P A N A N A, ठीक है, और इसको पनामा डिजीज भी कहते हैं। सो स्टैंडर्ड सवाल आएगा, पनामा डिजीज किससे एसोसिएटेड है, आपको पता है जी बनाना से एसोसिएटेड है, राइट। टी आर फोर जो है न्यूज में था, क्या है, पनामा डिजीज है, अगेन बनाना से एसोसिएटेड है। और टी आर फोर बेसिकली क्या है, ट्रॉपिकल रेस फोर, ये एक पर्टिकुलर स्ट्रेन है इस पर्टिकुलर फंगस का जो कि पनामा डिजीज को कॉज कर रहा है, ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पैराकीट। सो पैराकीट जो है वन लाइनर है, बहुत ज़्यादा कुछ समझने के लिए नहीं है, बेसिकली एक हर्बिसाइड है, राइट। सो याद रखना, कभी कभी ना ऐसे सवाल आ जाते हैं, the term paraquat has been in news किससे एसोसिएटेड है, right. So it's a sort of herbicide जो कि एग्रीकल्चर में यूज होता है। ना दिक्कत कहाँ है कि ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल माना जाता है और इसका ना कोई एंटीडोट भी नहीं है, यूएस में तो बहुत रिस्ट्रिक्टेडली भी यूज़ किया जाता है। सो पैराकीट में बहुत बैकग्राउंड नहीं समझेंगे, याद करने वाला पॉइंट है कि it's a sort of herbicide. Again अगर हम आगे आए, यस, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था कि आसाम में फ्लड्स आ जाते हैं, भाई कैसे आते हैं और वाई इज इट कि फ्लड्स बढ़ जाते हैं। देखो बहुत सिंपल सा रीजन है, ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र तिब्बत से ओरिजिनेट हो रही है, राइट। तिब्बत अपने आप में एक एरिड सेमी एरिड रीजन है, तो बहुत ज़्यादा सेडिमेंट्स हैं, राइट। तो अल्टीमेटली ये जो सेडिमेंट्स हैं जब ये रिवर साथ लेके आती है तो बहुत ही ज़्यादा फास्ट आती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे टेरेन भी कुछ इसी तरह की है, राइट। आप इमेजिन करो ब्रह्मपुत्रा सेडिमेंट्स के साथ आई, स्लोपी टेरेन में आई तो फ्लड्स कितने ज़्यादा आ गए। ऑल्सो ये जो पूरा रीजन है नॉर्थ ईस्ट का, it's very prone to earthquakes. तो अगर इस समय पे जब ये फ्लो हो रहा है अर्थक्वेक्स भी आ जाएं, so these rivers will actually deviate from their path, right, और स्लोप्स पे और ज़्यादा फास्ट आने लगती हैं। तो अर्थक्वेक प्रोन होना भी बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है कि आसाम में जो है हाल फिलहाल में फ्लड्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए। अगर मैं आपको दिखाऊं, ब्रह्मपुत्र आपको ऑलरेडी पता है डायनेमिक अनस्टेबल है, बहुत सारे सेडिमेंट्स हैं जो ये तिब्बत से लेके आती हैं, और क्योंकि हाई स्लोप है तो अल्टीमेटली ये सारी की सारी जो है रिवर की स्पीड वेलोसिटी बढ़ जाती है और फ्लड्स आ जाते हैं। And not only this, right, क्योंकि अर्थक्वेक है रिवर अपनी जगह बदलती है, and again there is no stable character. And ये तो चलिए स्टैंडर्ड रीजंस हैं, जो मैन मेड रीजंस हैं वो तो आपको पता ही है। डिफॉरेस्टेशन हो गई, जहाँ पहले पौधे पेड़ थे अब है ही नहीं। पॉपुलेशन बढ़ गई, अगेन इंफ्रा के लिए जगह खाली करनी पड़ गई, सॉइल लूज हो गई और ज़्यादा नीचे की तरफ आ गई। हैबिटेट्स बनाने हैं, जंगल काट दिए, सॉइल लूज हो गई, अगेन नीचे की तरफ आ गई।
राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए, राइट। इसको ना सॉइल लिक्विफिकेशन भी कहते हैं। सो बेसिकली जब अर्थक्वेक आता है तो जो सॉइल बिल्कुल कड़े कड़ी हुई थी या लेट्स से रूट्स बनाए हुए थे उसने लैंड में, वो हिल जाती है, राइट। तो वो हिल गई, सेडिमेंट्स बन गए, अगेन जब <clears throat> पानी आया तो सेडिमेंट्स उसके साथ बह गए, राइट। तो ये एक चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, एक फॉसिल मिला है रिसेंटली मध्य प्रदेश में भीमबेटका केव्स में, इसे डिकनसोनिया फॉसिल कह रहे हैं, राइट। तो इस तरह की टर्म्स पक्का ही पेपर में आती है। The term Dickinsonia has been in news, what is it associated with? तो आप कहेंगे भाई ओल्डेस्ट एनिमल का फॉसिल मिला है भीमबेटका केव्स में in Madhya Pradesh. Again Bhimbetka caves become important from history as well, तो आप हिस्ट्री में जाके इनके बारे में भी पढ़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोकस्ट अटैक। अब ना लोकस्ट अटैक में ध्यान रखना, लोकस्ट बेसिकली है तो टाइप ऑफ ग्रासहॉपर ही, डेजर्ट लोकस्ट है जो हमारे लिए दिक्कत करते हैं, राइट। तो अब डेजर्ट लोकस्ट में अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, मैं थोड़ा साफ लिख दूं, डेजर्ट लोकस्ट, ठीक है। चलिए अब ध्यान रखना, जब तो ये अकेले हैं लोकस्ट है ना, बहुत ज़्यादा सॉलिटरी कंडीशंस में है, अकेले अकेले घूम रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल नहीं है। लेकिन अब जब ये एक साथ हो गए, अपने ग्रिगेरियस फेज में आ गए, ग्रिगेरियस क्या होता है, जब एक साथ आ गए, सॉलिटरी जब अकेले अकेले, जब ये अपने ग्रिगेरियस फेज में आ गए उस समय पे फिर ये हमारे लिए दिक्कत करते हैं। सो बेसिकली अगर हम इनका ओरिजिन ट्रेस करने की कोशिश करें, लोकस्ट अटैक पहली बात तो बहुत ज़्यादा नया नहीं है इंडिया के लिए, इस बार हाँ डेफिनेटली बढ़ गया है। सो, अगर आप ध्यान दें तो ये इस रीजन में बहुत ज़्यादा देखे गए हैं। सो बेसिकली लोकस्ट जो है जब गर्मी वाले रीजन हैं, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो, रेनफॉल ना हो, उन रीजन में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखो अफ्रीका के जो ऊपर वाले रीजन हैं डेफिनेटली वैसे रीजन हैं, तो ऐसा देखा जाता है कि उन रीजन्स में ये जो है लोकस्ट जो है ब्रीड करते हैं, right. Eventually they come down to the Arabian Peninsula और वहां से ये इंडिया की तरफ आ जाते हैं, right. So let's say October December types के समय में यहाँ से शुरू होते हैं and by March they come to India, right? Because इनकी tendency to fly, they can actually keep on going, right? Transmigratory locust भी इन्हें कहते हैं because they keep on migrating from one place to the other, right? Also इस बार बहुत ज़्यादा एक दो साल से क्यों रहा है, सबसे पहली चीज़ तो क्या रही है, जो आपको पता है वेस्टर्लीज आती है इंडिया की तरफ, राइट। वेस्टर्लीज अगर इंडिया की तरफ आ रही हैं और वो इस रीजन से आ रही हैं, लोकस्ट तो वही हैं, तो उनके साथ जो है लोकस्ट इंडिया की तरफ आ जाते हैं। एंड नॉट ओनली दिस, जो साइक्लोन अम्फन आया तो लो प्रेशर कंडीशंस बन गई, तो हवा जो है और ज़्यादा जो है इंडिया की तरफ आई। तो बेसिकली हवा high pressure to low pressure आ रही है, जहां साइक्लोन होगा, साइक्लोन तो है ही लो प्रेशर से एसोसिएटेड, राइट। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, लो प्रेशर एरिया की तरफ और ज़्यादा लोकस्ट आ गए। एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई, अरेबियन पेनिनसुला में दो साइक्लोन्स आए हैं, मेकनू एंड लुबान।
राइट। तो यहाँ पे क्या हुआ, इन साइक्लोन्स की वजह से यहाँ पे बहुत बड़े बड़े लेक्स बनने लग गए, जहाँ की लोकस्ट जो है, स्वॉर्म्स जो है और ज़्यादा ब्रीड करने लग गए, इसीलिए इनका नंबर और बढ़ गया और ये बढ़ा हुआ नंबर फिर इंडिया में आ गया। तो इस वजह से these things got aggravated a lot. Similarly Indian Ocean dipole, आपको मैंने ऑलरेडी पूरा इंडियन ओशन डाइपोल जो है पॉजिटिव वाला एक्सप्लेन किया है। तो देखा गया है कि क्योंकि इंडियन ओशन डाइपोल में चेंजेस आते हैं तो मॉनसून पैटर्न्स बदलेंगे, वेदर पैटर्न्स बदलेंगे, क्लाइमेट पैटर्न्स बदलेंगे, तो उनकी मैनिफेस्टेशन है लोकस्ट का बढ़ना, ऐसी भी कुछ स्टडीज कहती है। ठीक है जी, याद रहेगा। अब आपको सारे रीजन, सॉरी, रीजंस जो हैं पता है, तो any reason that they ask you आपको बस वहां पे आइडेंटिफाई करना है। आपको डाइपोल के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर ही चुके हैं। ठीक है, all this is discuss. Yes, again malathion, malathion is also an insecticides which is one of the organophosphates family में से। तो आप पैराकीट याद रखेंगे, आप मैलाथियन याद रखेंगे। ये टर्म्स क्यों इंपॉर्टेंट है ना, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, the term paraquat, malathion, organophosphates has been in use, what is it associated with. तो आपको पता होना चाहिए कि ये डिफरेंट तरह की इंसेक्टिसाइड या हर्बिसाइड से एसोसिएटेड है, राइट। या आपको बोल सकता है ये एग्रीकल्चर से एसोसिएटेड है। तो इनका बैकग्राउंड बहुत नहीं जानना है आपने, लेकिन ये टर्म्स जो है आपको याद होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Glyphosate, again it's a it's applied to the leaves to kill weeds. ये भी एक तरह से एग्रीकल्चर में ही यूज होता है, लेकिन उसमें दिक्कत क्या है, जब जब आप ग्लाइफोसेट यूज करते हो तो इवेंचुअली जब ये फूड चेन में जाता है तो ये ह्यूमंस के लिए कैंसरस होता है, राइट। लेकिन अभी तक भी कोई एडवाइजरी यूज नहीं हुई है, लेकिन a lot of countries have stopped using glyphosate. आगे जाके जब आप अ, बीटी वाली चीज़ें पढ़ोगे, राइट, ये उसमें भी आएगा, we'll see it in some other class. फिलहाल के लिए बस आप इतने याद रखो, it's a herbicide. So paraquat, malathion, glyphosate, ये सारी टर्म्स आपको जो है याद रखनी है। Next, India's first under water metro कहाँ पे है? अगेन टू मार्क्स का वन लाइन क्वेश्चन, कोलकाता में। वैसे इंडिया में रिसेंटली ड्राइवर के बिना भी मेट्रो चली है, सो इंडियाज फर्स्ट ड्राइवरलेस मेट्रो भी यदि आपको सवाल आता है दैट इज इन दिल्ली, तो ये भी आप याद रखेंगे। You get such easy questions, I don't want you to mark these questions wrong because of certain जो आप बड़े बड़े कॉन्सेप्ट्स पढ़ रहे हैं। चलिए, longest electrified rail tunnel, rail tunnel बनी है, एब्सोल्युटली इलेक्ट्रीफाइड है, कहाँ बनी है जी? आंध्र प्रदेश में बनी है, तो आप याद रखेंगे आंध्र प्रदेश में इलेक्ट्रीफाइड टनल। कोलकाता में जो है आपकी आ, आ, जो मेट्रो ट्रेन है, under water metro. Again world's largest solar tree. So basically ऐसा कोई ट्री का स्ट्रक्चर नहीं है, बट जस्ट उन्होंने क्या किया है कि रादर देन ट्री का जो पेड़ पौधे रहते हैं, राइट, जो ऊपर का स्ट्रक्चर रहता है, उन्होंने वहाँ पे सोलर पैनल्स लगा दिए हैं, राइट, और इन सोलर पैनल से इवेंचुअली जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर ट्री कहाँ बना है? अगेन कोलकाता में। अच्छा, जहां जहां मैं आपको कोलकाता बता रही हूँ, एग्जाम में वेस्ट बंगाल भी लिखा हुआ आ सकता है, आपने ये चीजें गलत नहीं करनी है, right. Similarly world first energy island. अब ध्यान देना, एनर्जी आइलैंड का मतलब पता है क्या है? बेसिकली एक अभी तो बना नहीं है, बनाने की बात हो रही है, आपको विंड एनर्जी पता है, राइट। सो ओशन में विंड मिल्स के ज़रिए जो है एनर्जी बनाई जाएगी इस पर्टिकुलर एनर्जी आइलैंड में, और जो भी यहाँ से एनर्जी जनरेट होगी वो डिफरेंट कंट्रीज पे भेजी जाएगी। ये काम बेसिकली कौन कर रहा है जी? डेनमार्क कर रहा है। ये सारा कुछ नॉर्थ सी में करना चाहते हैं और फिर डिफरेंट कंट्रीज़ को जो है वहाँ से एनर्जी भेजना चाहते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं, so this is your North Sea, this is your Denmark. Denmark basically यहाँ पे एक ऐसा एनर्जी आइलैंड बनाना चाहता है and they already had certain agreement जहाँ पे ये नॉर्वे, स्वीडन, जर्मनी जैसी कंट्रीज को जो है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेंगे। So if you get a question in world's first energy island कौन बना रहा है, तो आपका आंसर क्या होगा? डेनमार्क। कहाँ बना रहा है? नॉर्थ सी में बना रहा है। ठीक है, अब क्योंकि हम नॉर्थ सी की ही बात कर रहे हैं, there is one thing that I want talk about. Okay, before I go there, बहुत अच्छा पॉइंट है यहाँ पे। ये जो डेनमार्क ने प्रोसेस किया है इसको देखा जा रहा है किन टर्म्स में, यूरोपियन यूनियन ने क्लाइमेट न्यूट्रलिटी कही है, भाई हम 2050 तक जो है क्लाइमेट न्यूट्रल हो जाएंगे। क्लाइमेट न्यूट्रल का मतलब क्या है? Net zero emissions. Now net zero emissions का मतलब ये नहीं होता कि आपके एमिशंस ही जीरो हो गए, इट जस्ट मीन्स कि जितना आप एमिट कर रहे हो उतना ही सेम अमाउंट ऑफ कार्बन जो है आप सिक्वेस्टर भी कर रहे हो, जितना आ रहा है उतना ही कार्बन जा भी रहा है। That is what a net zero emissions is all about, जिस टर्म का नाम है climate neutrality. Again there could be a full fledged question, what do you mean by climate neutrality, ये जो है आपको टर्म पता होनी चाहिए। बस हमें कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, मेजोरिटी चीज़ें कॉन्सेप्ट पे है, कुछ वन लाइनर्स भी है दैट आई एम डिस्कसिंग। अब क्योंकि इसी रीजन की बात हो रही है तो I want talk about two more projects. The first one being Nibe Dam. तो अगर आपने देखा होगा हमने पढ़ा डेनमार्क एक एनर्जी आइलैंड बना रहा है और इनको जो है इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करेगा। एक और दिक्कत है नॉर्थ यूरोपियन रीजन्स में, आर्कटिक ओशन है। अब आर्कटिक ओशन जो है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से आर्कटिक से जो है ग्लोबल वार्मिंग होगी, बर्फ पिघलेगी, पानी कहाँ आएगा? आर्कटिक ओशन में आएगा, और आर्कटिक ओशन का पानी डायरेक्टली इन रीजन्स में आएगा। इनको बचाने के लिए इन्होंने क्या कहा है, भाई हम एक कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाएं कि जब आर्कटिक से पानी आए तो नॉर्थ सी और बाल्टिक सी जो है बच जाए। अब कैसे बचा रहे हैं? ये बना रहे हैं जी डैम। डैम किस किस के बीच में बना रहे हैं? नॉर्वे और स्कॉटलैंड के बीच में, राइट, अगेन इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। ध्यान दो आप, नॉर्वे स्कॉटलैंड के बीच में, लंदन और फ्रांस के बीच में, सो दैट अल्टीमेटली ये रीजन का जो पानी है ये इस डैम में कलेक्ट कर लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा पानी आएगा, जो भी और एक्स्ट्रा पानी आएगा वो उसको इस डैम में कलेक्ट करेंगे। सो, दोनों डैम को बना के बेसिकली नॉर्थ सी और बाल्टिक सी को जो है बचाना चाहते हैं, बेसिकली जो नॉर्दर्न यूरोपियन रीजन है उनको बनाना चाहते हैं, बचाना चाहते हैं by these two dams. So these dams are referred to as Northern European Enclosure Dam Project. इसको आप नीड प्रोजेक्ट भी कहते हो, right? Again, another thing that you have to know, Power of Siberia. Power of Siberia जो है रशिया की बात हो रही है। सो, रशिया और चाइना के बीच में जो है एक गैस पाइपलाइन बन रही है which is called Power of Siberia, right. एक और पाइपलाइन है जो रशिया और चाइना के बीच में भी बन रही है, जो इस तरफ आएगी, इसको अल्ताई पाइपलाइन कहते हैं।
राइट। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, सो रशिया में मैंने कई बार बताई ये चीज़, आपको याद भी होनी चाहिए, you have Lake Baikal. Lake Baikal world की one of the deepest lakes मानी जाती है। तो इनके बाद जो रशिया का रीजन है, इसको रशिया का फार ईस्ट कहते हैं, ये जो है बहुत ही रिच है इन रिसोर्सेज, राइट। सो यहाँ से चाइना तक जो है आप एक पाइपलाइन लेकर आ रहे हैं फार ईस्ट से चाइना की तरफ, राइट। और इसी पाइपलाइन का राइट हैंड साइड जो है पावर ऑफ साइबेरिया कहला रहा है। जो एक और पाइपलाइन यहाँ से शुरू होगी जो left hand side of Russia से आएगी, right, that is basically refer to as your Altai pipeline. अभी प्रपोज्ड है, बनी नहीं है, ठीक है जी। चलिए, so this is one thing. Now there is one other thing that you should know, मैं आपको बताती हूँ। सो बेसिकली अगर आप देखो यहाँ से आपका, यहाँ पे आपका है रशिया, राइट। रशिया से बाल्टिक सी से होते हुए जर्मनी तक भी एक पाइपलाइन आती है which is called your Nord Stream, right. और यही पाइपलाइन का एक और कॉपी पाइपलाइन भी साथ में बनाई जा रही है which is called your Nord Stream 2, right. तो ये भी एक गैस पाइपलाइन है जो कि रशिया से बाल्टिक सी से होते हुए जर्मनी में जाती है। सो देखेंगे स्टैंडर्ड क्वेश्चन, नॉर्ड स्ट्रीम से कौन सी दो कंट्रीज एसोसिएटेड है? Russia and Germany. कौन सी सी से होकर जा रहे हैं जी? बाल्टिक सी से होकर जा रहे हैं। सो ये भी एक एडिशनल पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे आते हैं हम। लिविंग रूट ब्रिजेस मेघालय में पाए जाते हैं। UPSC ने सवाल पूछा हुआ है, राइट, कि लिविंग रूट ब्रिजेस जो है न्यूज़ में रहते हैं, कौन सी स्टेट से एसोसिएटेड है? तो मेजॉरिटी मेघालय में पाए जाते हैं, कुछ हद तक नागालैंड में भी पाए जाते हैं, but not like in Meghalaya, right. अब आप ध्यान देना, अगर आपके ऑप्शंस में मेघालय और नागालैंड है, आपका ऑप्शन होगा मेघालय। लेकिन अगर मेघालय नहीं है और नागालैंड है, then आपने ये नहीं सोचना कि अरे इसमें तो मेघालय है नहीं, the answer has to be Nagaland. और UPSC ने सवाल पूछा हुआ है, तो ऐसे सवाल भी आते हैं और हमने गलत नहीं करने। Last topic for the day is lichen park. तो इंडिया का सबसे पहला लाइकन पार्क जो है उत्तराखंड में बनाया गया है। तो स्टैंडर्ड सवाल आएगा आपको कि इंडिया में रिसेंटली लाइकन पार्क बनाया गया है, कहाँ पे बनाया गया है, आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड। अब उत्तराखंड में क्यों बनाया गया है? यहाँ पे मोर देन 650 वैरायटीज ऑफ जो है लाइकन्स पाई जाती है। अब यहीं पे क्यों पाई जा रही है, क्यों नहीं राजस्थान में बना दिया पार्क, क्यों नहीं गुजरात में बना दिया पार्क? उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है, एल्गी एक बहुत ही स्पेसिफिक या रादर लाइकन्स जो हैं वो एक बहुत ही स्पेसिफिक टेम्परेचर में थ्राइव करते हैं। तो जो ये कोल्डर टेम्परेचर्स हैं वो एज सबस्ट्रेट एक्ट करते हैं कि कोल्डर टेम्परेचर्स में ईजिली थ्राइव कर रहे हैं। इसीलिए आप देखोगे ये पार्क आपने गुजरात में नहीं बनाया, गर्मी है जी वहाँ एज कंपेयर टू उत्तराखंड। तो ये जो बेसिक कंडीशन है of lichens being thriving in the colder temperatures, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है कि लाइकन पार्क कहाँ बनाया गया है, उत्तराखंड में बनाया गया है। और just to give you some other information as well, lichen पे UPSC में सवाल भी आया हुआ है साइंस बैकग्राउंड से, मैं आपको बता भी देती हूँ। सो लाइकन बेसिकली है क्या, ये बेसिकली एक सिम्बियोटिक या म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप है बिटवीन फंजाई एंड एल्गी, या फिर इसे साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं, राइट। सो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है UPSC ने कि लाइकन बेसिकली क्या है, and this was your answer. थोड़ा सा साइंस का पार्ट है, बट अगर आपको पता लग जाए तो कोई दिक्कत भी नहीं है। ऑल्सो लाइकेंस को बहुत ही अच्छा बायो इंडिकेटर माना जाता है, राइट। बायो इंडिकेटर का मतलब क्या है? लेट्स से कि पोल्यूशन हुआ, कुछ भी न्यूट्रिएंट्स में चेंजेस होते हैं लैंड में या पानी में, और वहां पे लाइकेंस हैं, तो लाइकेंस का कैरेक्टर बदल जाता है। इसका मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल आप देखते हो कई बार बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स हम यूज़ कर देते हैं, केमिकल्स यूज़ कर देते हैं लैंड में, तो नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, है ना। आपने पढ़ा होगा कि एग्रीकल्चर में जो आपकी एनपी के लेवल्स हैं वो एक रेशियो में ही होने चाहिए। बहुत ज़्यादा चीज़ें बढ़ गई, again there is a problem. So let's say कि एग्रीकल्चर रन ऑफ के साथ जो इन रीजन्स में नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा आ जाए, तो अल्टीमेटली क्या होता है, जब नाइट्रोजन एक्सेसिव हो जाता है तो वो एल्गी को दिक्कत करता है। कैसे? सो एल्गी बेसिकली जो है, जो बायो लाइकेंस में जो एल्गी है, ये जो अपना न्यूट्रिएंट्स लेती है फ्रॉम दी वेट या फिर ड्राई डिपोजिशंस लेती है उन रीजन्स में, ठीक है। अब क्या होगा, अगर उन डिपोजिशंस में बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन भर जाए तो अल्टीमेटली क्या होगा, जो एल्गी है जो खाना बना रही है वो हार्म होगी। कैसे हार्म होगी? एल्गी का जो क्लोरोफिल है, राइट, साइंस में हमने बचपन में जब फोटोसिंथेसिस पढ़ा, आपने क्लोरोफिल के बारे में पढ़ा है, तो एल्गी का जो क्लोरोफिल है वो अफेक्ट होने लग जाता है इस एडिशनल नाइट्रोजन से, जो कि वहां पे नहीं होना चाहिए। और इससे अल्टीमेटली क्या होगा, जो एंटायर लाइकन है वो ही हार्म हो जाएगा, बिकॉज जो खाना प्रोड्यूस कर रही है एल्गी, उनका जो मेन कंपोनेंट है क्लोरोफिल, वही जो है हार्म हो जाएगा। तो लाइकन की वहां पे जो कंडीशंस हैं वो बदल जाती हैं। इससे हमें पता लग जाता है कि वहां पे जो है पोल्यूशन बढ़ गया है। That is why they are considered very good bio indicators. ठीक है जी, तो I hope we learn a lot today. Already कुछ ऐसे वीडियोस हैं, I am not sure if you seen them, I am just giving you a list. Islands in news है, हमने बहुत सारे आइलैंड्स डिस्कस किए हुए हैं दो वीडियोस में, हमने वोल्केनोज डिस्कस किए हैं, पूरी कंपाइलेशंस हैं आपके लिए। मेक श्योर आप इनको जो है आज रिवाइज कर ले, बेरली आधा घंटा लगना चाहिए आपको। ओके, इंपॉर्टेंट जीआई टैग्स हमने कंसोलिडेट किए हुए हैं, ट्राइब्स कंसोलिडेट की हुई हैं, प्लेसेस इन न्यूज़ कंसोलिडेट किए हुए हैं। आज मैंने कुछ प्रोजेक्ट्स इन न्यूज़ भी कराए हैं, वो भी टू मिनट सीरीज़ में आ गए होंगे, तो मेक श्योर आप इन सभी चीज़ों को देखें। आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ का भी लिंक लगा हुआ है, अपार्ट फ्रॉम दैट प्रीमिक्स का लिंक है, टू मिनट सीरीज़ का, ज्योग्राफी के लिंक से आप उन्हें डाउनलोड करिए, वीडियोज़ देखिए, राइट। एंड जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, better late than never. You still have कुछ हफ्तों का time, you can still make it. Last minute revision बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम कोशिश करेंगे कि हम जितना हो सके कंटेंट आपसे शेयर करें, लेकिन you have to keep on revising, you have to keep on studying. And with this all the best दोस्तों, prepare well, do well, thank you.